Hello everyone, आज के इस सेशन में हम class tenth chemistry का first chapter chemical reactions and equations के दो और इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स को एक साथ डिस्कस करने जा रहे हैं और वो टॉपिक्स होंगे ये: What is a chemical reaction and characteristics of chemical reactions. Basically previous session में मैंने आपको फिजिकल एंड केमिकल चेंजेस के बारे में एक्सप्लेन कर दिया था और आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं केमिकल रिएक्शंस के ऊपर। सबसे पहले हम ये पता करेंगे कि केमिकल रिएक्शंस क्या होती हैं, फिर हम ये पता करेंगे कि केमिकल रिएक्शंस का हमें पता कैसे चलता है कि भाई वहाँ पर केमिकल रिएक्शंस हुई हैं। तो ये सारी बातें हम करेंगे आज के इस सेशन में। सो I hope इस सेशन का जो टारगेट है आप लोगों को एकदम क्लियर है। तो अब एक काम करते हैं, फटाफट से इस सेशन को करते हैं हम start. So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहां पर आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि magnet brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि magnet brains आप सभी तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहां पर जो क्लास टेंथ केमिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर है ना, केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशंस, इस चैप्टर के दो बहुत ही बेहतरीन टॉपिक्स को हम आज डिस्कस करेंगे। ठीक है, ओके, तो आज के इस सेशन की कहानी हम शुरू करते हैं। अब देखो, ऐसा है कि प्रीवियस सेशन से हमें ये बात एकदम अच्छी तरीके से क्लियर हो चुकी है कि हमारे आसपास बहुत सारे चेंजेस होते हैं और उन सभी चेंजेस को हम ब्रॉडली कैटेगराइज कर देते हैं दो कैटेगरीज में। पहली कैटेगरी है फिजिकल चेंजेस की और दूसरी कैटेगरी है केमिकल चेंजेस की। सबसे पहले हम बात करते हैं फिजिकल चेंजेस की। तो फिजिकल चेंजेस वो चेंजेस होते हैं जिनमें सब्सटेंसेस की फिजिकल प्रॉपर्टीज ही चेंज हो जाती हैं। क्या बोला मैंने कि फिजिकल चेंजेस वो चेंजेस होते हैं जिनमें सब्सटेंसेस की फिजिकल प्रॉपर्टीज ही चेंज हो जाती हैं, जैसे shape, size, state. Physical changes में ना कभी भी कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता है। फिजिकल चेंजेस में कभी भी कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता है, प्लस जो ओरिजिनल सब्सटेंस है वो अपनी आइडेंटिटी लूज नहीं करता है। For example, melting of ice, बर्फ को रूम टेम्परेचर पर लेकर के आओगे तो क्या होगा? बर्फ पिघलने लगेगी, आइस मेल्ट होने लगेगी। तो डेफिनेटली इस एग्जाम्पल में चेंज तो हुआ है। भाई ये बात तो आपको भी पता है ना कि अगर बर्फ पिघलेगी, अगर आइस मेल्ट होगी तो हमें क्या मिलेगा? पानी, है कि नहीं? तो अब अगर मैं आपसे पूछ लूं कि ज़रा मुझे ये बताओ कि ये जो हमने एग्जाम्पल लिया है मेल्टिंग ऑफ आइस वाला, इसमें वो मेन सब्सटेंस क्या है जिसमें चेंज हो रहा है?
मेरा सवाल समझ में आया ना? मैंने आपसे बस इतना ही पूछा है कि ज़रा मुझे ये बता दो कि ये जो हमने एग्जाम्पल लिया है मेल्टिंग ऑफ आइस वाला, इस एग्जाम्पल में वो मेन सब्सटेंस क्या है जिसमें चेंज हो रहा है? तो आप बोलोगे, आपका जवाब होगा कि मैम पानी, वाटर, पानी है वो मेन सब्सटेंस जिसमें चेंज हो रहा है। एंड डेफिनेटली आपका ये जवाब, आपका ये आंसर बिल्कुल सही होगा कि इस एग्जाम्पल में, मेल्टिंग ऑफ आइस एग्जाम्पल में पानी ही है वो मेन सब्सटेंस जिसमें कि चेंज हो रहा है। कैसे? तो भाई जो बर्फ है, ये बात तो आपको भी पता है कि जो बर्फ है, जो आइस है, वो किस चीज़ की बनी होती है? पानी की। और जब वो पिघलती है, जब आइस मेल्ट होती है, तो भी हमको क्या मिलता है? पानी ही तो मिलता है। बर्फ बनी हुई है पानी की, जब वो पिघलेगी तो हमें मिल जाएगा क्या? पानी। कोई नया सब्सटेंस तो हमको नहीं मिला है कि नहीं? बर्फ पानी की ही बनी है और जब वो पिघलेगी, जब उसमें चेंज होगा, तो चेंज के बाद भी हमको पानी ही मिलने वाला है भाई, चमनप्राश नहीं मिलेगा कि बर्फ मेल्ट हुई है, आइस मेल्ट हुई है, बर्फ पिघली है तो हमें क्या मिल गया? पिघल करके चमनप्राश मिल गया, ऐसा नहीं होता। तो कोई नया सब्सटेंस नहीं मिला। आई बात समझ में? बेसिकली बर्फ क्या है? बर्फ पानी का सॉलिड स्टेट है। बर्फ क्या है, आइस क्या है? पानी का सॉलिड स्टेट है। आइस क्या है? आइस पानी का सॉलिड स्टेट है। आइस पानी का सॉलिड स्टेट है। और जब ये पिघलेगी, जब ये मेल्ट होगी, तो हमें क्या मिलेगा? पानी मिलेगा, जो कि क्या होगा? पानी का लिक्विड स्टेट होगा, पानी का लिक्विड स्टेट होगा। समझे कि बर्फ क्या है, आइस क्या है? पानी का सॉलिड स्टेट। जब आइस मेल्ट होती है तो हमें पानी का लिक्विड स्टेट मिल जाता है। इजी। तो यहां पर हो क्या रहा है इस एग्जाम्पल में? डेफिनेटली चेंज तो हुआ। चेंज किस में हुआ? हीरो कौन है एग्जाम्पल का? पानी है, तो पानी में ही चेंज हुआ, वाटर में ही चेंज हुआ। वाटर में चेंज हुआ कैसे? तो बेसिकली उसकी फिजिकल स्टेट चेंज हो गई है। पानी अपने सॉलिड स्टेट से लिक्विड स्टेट में आ गया है। पानी अपने सॉलिड स्टेट से लिक्विड स्टेट में आ गया है। आई मेरी बात समझ में? तो यहां पर फिजिकल स्टेट में चेंज हुआ कि नहीं हुआ? और अभी अभी मैंने आपको बताया था कि फिजिकल चेंजेस में क्या होता है। फिजिकल चेंजेस में सब्सटेंसेस की फिजिकल प्रॉपर्टीज चेंज हो जाती हैं, जैसे कि शेप, साइज, स्टेट। तो देखो ना, स्टेट चेंज हो तो रहा है, यहां पर स्टेट चेंज हो तो रहा है, पानी अपने सॉलिड स्टेट से लिक्विड स्टेट में आ तो रहा है। जब बर्फ पिघलती है पानी में, जब आइस मेल्ट होती है पानी में, तो पानी अपने सॉलिड स्टेट से लिक्विड स्टेट में आ तो रहा है, यानी कि पानी का यहाँ पर स्टेट, फिजिकल स्टेट चेंज हो तो रहा है, प्लस यहाँ पे कोई नया सब्सटेंस नहीं बना।
कौन सा यहाँ पर नया सब्सटेंस बन गया भाई? पता था कि बर्फ पानी की ही बनी हुई है और जब वो पिघलेगी तो भी हमारे पास पानी ही आएगा, कोई नया सब्सटेंस बन करके नहीं रेडी हो जाएगा कि अरे वाह बर्फ पिघली, बर्फ बनी हुई थी पानी की और जब बर्फ पिघली तो हमें कुछ अलग ही नया सब्सटेंस मिल गया, ऐसा नहीं होता है। तो जब फिजिकल स्टेट चेंज हो रही है, जब फिजिकल स्टेट चेंज हो रही है पानी की, पानी अपने सॉलिड स्टेट से लिक्विड स्टेट में उतर रहा है, पानी अपने सॉलिड स्टेट से लिक्विड स्टेट में कन्वर्ट हो रहा है, कोई नया सब्सटेंस बन भी नहीं रहा है, ओरिजिनल सब्सटेंस अपनी आइडेंटिटी लूज नहीं कर रहा है, इसका मतलब क्या कि डेफिनेटली इस एग्जाम्पल में फिजिकल चेंज हो रहा है। ये एग्जाम्पल किसका है? एक फिजिकल चेंज का है। इस तरीके के हमने और भी कई सारे एग्जाम्पल्स देखे थे फिजिकल चेंज के अपने प्रीवियस सेशन में। आई बात समझ में? अब हम बात करते हैं केमिकल चेंजेस की। केमिकल चेंजेस क्या होते हैं? अब देखो ध्यान से सुनना, क्योंकि इसी के कंटिन्यूएशन में हम क्या करेंगे, आज के इस सेशन की कहानी को हम स्टार्ट कर देंगे, ठीक है ना। तो फिजिकल चेंजेस क्या होते हैं? Physical changes sorry physical changes तो हम पढ़ चुके हैं, हम बात करते हैं केमिकल चेंजेस की। तो केमिकल चेंजेस क्या होते हैं? केमिकल चेंजेस वो चेंजेस होते हैं जिनमें सब्सटेंसेस की केमिकल प्रॉपर्टीज चेंज हो जाती हैं। समझे? केमिकल चेंजेस वो चेंजेस होते हैं जिनमें सब्सटेंसेस की केमिकल प्रॉपर्टीज चेंज हो जाती हैं। सपोज एक सब्सटेंस है, सपोज एक सब्सटेंस है जिसमें केमिकल चेंज हुआ है, तो केमिकल चेंज होने का मतलब क्या है कि उस सब्सटेंस की केमिकल प्रॉपर्टीज चेंज हो चुकी हैं। सब्सटेंस की केमिकल प्रॉपर्टीज चेंज होने का मतलब क्या है कि उस सब्सटेंस का केमिकल कॉम्पोजिशन, सी सी, सी सी मतलब क्या, केमिकल कॉम्पोजिशन ही चेंज हो गया। कि एक सब्सटेंस है जिसमें कि केमिकल चेंज हुआ है, केमिकल चेंज होने का मतलब क्या है कि उस सब्सटेंस की केमिकल प्रॉपर्टीज चेंज हो चुकी हैं। सब्सटेंस की केमिकल प्रॉपर्टीज चेंज होने का मतलब क्या है कि सब्सटेंस का केमिकल कॉम्पोजिशन ही चेंज हो गया। अब जब सब्सटेंस का केमिकल कॉम्पोजिशन ही चेंज हो जाएगा तो जाहिर सी बात है ना, एक नया सब्सटेंस बन जाएगा उससे। और जब नया सब्सटेंस बनता है ना किसी भी चेंज में, तो उस चेंज को हम बोलते हैं क्या, केमिकल चेंज। तो chemical changes are those changes जिनमें सब्सटेंसेस की केमिकल प्रॉपर्टीज चेंज हो जाती हैं। केमिकल प्रॉपर्टीज चेंज होने का मतलब यह है कि सब्सटेंसेस का केमिकल प्रॉपर्टीज चेंज होने का मतलब यह है कि सब्सटेंसेस का जो केमिकल कॉम्पोजिशन है वो बदल जाता है। और जा और जैसे ही केमिकल कॉम्पोजिशन बदला, नए सब्सटेंसेस बन जाते हैं। तो केमिकल चेंजेस की तो पहचान ही यही है, केमिकल चेंजेस की तो पहचान ही यही है कि हमेशा नए सब्सटेंसेस बन जाएंगे जिनकी प्रॉपर्टीज कैसी होंगी, बहुत नई होंगी। और उस चक्कर में क्या होता है, जो ओरिजिनल सब्सटेंस होता है ना वो अपनी आइडेंटिटी कहीं ना कहीं खो देता है। बेस्ट एग्जाम्पल मैंने आपको पढ़ाया था प्रीवियस सेशन में, कर्ड फॉर्मेशन। हमने सीखा था, बहुत ही डिटेल में हमने सीखा था अपने प्रीवियस सेशन में कि किस तरीके से दही बनता है, दही का फॉर्मेशन होता है मिल्क से। इनिशियली हमारे पास क्या होता है? इनिशियली हमारे पास होता है मिल्क। क्या होता है? मिल्क। मिल्क में क्या होता है? उसकी शुगर लैक्टोज। लैक्टोज क्या है? मिल्क शुगर है। आई मेरी बात समझ में? अब क्या होता है, यही लैक्टोज में चेंज होता है। अरे भाई इनिशियली हमारे पास दूध होता है, दूध में उसकी शक्कर लैक्टोज। अब इसी लैक्टोज में कुछ चेंज होता है और उस चेंज के कारण उस चेंज के कारण लैक्टोज का केमिकल कॉम्पोजिशन ही बदल जाता है। और जब लैक्टोज का केमिकल कॉम्पोजिशन बदलता है तो एक नया ही सब्सटेंस बनकर के रेडी हो जाता है, जिसको हम प्यार से बोलते हैं क्या? Lactic acid. और यही लैक्टिक एसिड क्या करता है, जो मिल्क प्रोटीन है केजिन, उसको जाकर के डीनेचर करता है, जिसके कारण सिंपल चेन प्रोटीन बन जाते हैं जो कि कोआगुलेट होने लगते हैं प्रोटीन्स, और प्रोटीन्स के कोआगुलेशन से मिल्क को एक अलग सा टेक्सचर मिल जाता है। और जो मिल्क है ना वो बेसिकली सेमी सॉलिड स्टेट में आ जाता है और उसको हम देख करके बोलते हैं कि भाई साहब दही तो जम गया। तो बहुत ही डिटेल में हमने प्रीवियस सेशन में देखी थी, मतलब बहुत ही डिटेल में हमने समझा था कि किस तरीके से जो है ना मिल्क से कर्ड का फॉर्मेशन होता है। तो इनिशियली हमारे पास मिल्क है, मिल्क का क्या है? लैक्टोज है। इसी लैक्टोज में कुछ चेंजेस होते हैं, इसी लैक्टोज में कुछ चेंजेस होते हैं जिसके कारण लैक्टोज का केमिकल कॉम्पोजिशन बदल जाता है। और जब लैक्टोज का केमिकल कॉम्पोजिशन सीसी, सीसी मतलब कि केमिकल कॉम्पोजिशन, केमिकल कॉम्पोजिशन, जब लैक्टोज का जब लैक्टोज का केमिकल कॉम्पोजिशन, I repeat, जब लैक्टोज का केमिकल कॉम्पोजिशन चेंज होता है, जब सीसी चेंज होता है लैक्टोज का केमिकल कॉम्पोजिशन, तो एक नया ही सब्सटेंस बनकर के रेडी हो जाता है जिसको हम बोलते हैं लैक्टिक एसिड। और इसकी जो प्रॉपर्टीज है ना वो बहुत डिफरेंट होती हैं लैक्टोज से। तो मिल्क था हमारे पास शुरुआत में, देखो शुरुआत में हमारे पास लैक्टिक एसिड नहीं था, शुरुआत में हमारे पास मिल्क का लैक्टोज था जिसमें चेंजेस हुए जिसके कारण लैक्टोज का केमिकल कॉम्पोजिशन ही बदल गया। जब लैक्टोज का केमिकल कॉम्पोजिशन चेंज हुआ तो उससे एक नया सब्सटेंस बन गया जिसको हम बोलते हैं लैक्टिक एसिड। और इस लैक्टिक एसिड की प्रॉपर्टीज लैक्टोज से बहुत अलग होती हैं। यही लैक्टिक एसिड जाकर के मिल्क प्रोटीन केजिन को डीनेचर करता है, सिंपल चेन प्रोटीन्स बनते हैं। यही सिंपल चेन प्रोटीन्स कोआगुलेट होने लगते हैं, इकट्ठा होने लगते हैं, जिसके कारण मिल्क को एक टेक्सचर मिलता है, मिल्क जो है सेमी सॉलिड स्टेट में आ जाता है और उसे देखकर हम बोलते हैं कि अरे वाह, जो दही है वो तो जम गया है। तो इनिशियली हमारे पास लैक्टोज होता है, लैक्टिक एसिड तो बाद में बनता है। तो नया सब्सटेंस बना कि नहीं बना? और जब भी नया सब्सटेंस बने किसी चेंज में तो खुल करके बोलो कि वहां पर क्या हुआ है, केमिकल चेंज हुआ है। फिजिकल चेंज में कभी भी कोई नया सब्सटेंस नहीं बनेगा, फिजिकल चेंज में कभी भी कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता है। पानी में शक्कर डालते हो तो शुगर सोल्यूशन बन जाता है। तो ये मत सोचो कि आपने कोई तोप एक्सपेरिमेंट कर लिया है कि ओ my God पानी में शक्कर घोल दिया, पानी में नमक घोल दिया तो हमने एक एक्सपेरिमेंट कर लिया। आपने सिर्फ एक फिजिकल चेंज किया है। पानी में शक्कर घोलोगे तो शुगर सोल्यूशन ही तो बनेगा। ऐसा तो नहीं कि पानी में शक्कर घोल दी तो रूह अफ़ज़ा बन गया या जो है ना दूध बन गया या जो है पनीर बन गया, ऐसा तो नहीं होता। दो चीजें जो आपने ली थी, पानी और शक्कर, उनको मिला करके आपके पास शक्कर का पानी ही बनेगा, ऑब्वियस है। पानी में नमक डालोगे तो आपके पास नमकीन पानी ही आएगा, सॉल्ट वाटर ही आएगा, कुछ और नहीं आने वाला। तो फिजिकल चेंजेस में कभी भी कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता है। केमिकल चेंजेस में हमेशा एक नया सब्सटेंस बन करके रेडी हो जाता है जिसकी प्रॉपर्टीज ओरिजिनल सब्सटेंस से बहुत अलग होती हैं और कहीं ना कहीं जो ओरिजिनल सब्सटेंस है वो अपनी आइडेंटिटी लूज कर देता है, कहीं चली जाती है उसकी आइडेंटिटी। क्यों? क्योंकि जो ओरिजिनल सब्सटेंस है ना उसी में चेंज होता है, उसी का केमिकल कॉम्पोजिशन चेंज होता है जिसके कारण एक नया सब्सटेंस बनता है। ऐसा नहीं है कि हमेशा एक ही नया सब्सटेंस बनता है, एक से ज्यादा भी नए सब्सटेंसेस बन सकते हैं। जैसे कि हमने देखा था प्रीवियस सेशन में example fermentation of grapes. Grapes में होती है क्या? ग्लूकोज। ग्रेप्स में क्या होती है? ग्लूकोज होती है। ये कन्वर्ट हो जाती है किसमें? इथेनॉल में और कार्बन डाइऑक्साइड में। तो शुरुआत में आपके पास इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड तो नहीं थी, आपके पास क्या था? ग्लूकोज था, गुल्लू था, है कि नहीं? शुरुआत में इनिशियली आपके पास ग्लूकोज ही था, जो कि भाई शुरुआत में आपके पास क्या था? ग्लूकोज था। इसी ग्लूकोज में कुछ चेंज हुआ, इसी ग्लूकोज में कुछ चेंज हुआ। ग्लूकोज का आप बोल सकते हो कि केमिकल कॉम्पोजिशन चेंज हो गया, ग्लूकोज का केमिकल कॉम्पोजिशन चेंज हो गया, और जहां केमिकल कॉम्पोजिशन ग्लूकोज का चेंज हुआ, दो नए सब्सटेंसेस बन करके रेडी हो गए, इथेनॉल एंड कार्बन डाइऑक्साइड, जिनकी प्रॉपर्टीज ग्लूकोज से बहुत अलग थी। तो यहां पर भी देखो ना, यहां पर भी तो नए सब्सटेंसेस बने हैं। कैसे बने हैं? जो ओरिजिनल सब्सटेंस था, जो ओरिजिनल सब्सटेंस था उसी की केमिकल कॉम्पोजिशन बिगड़ जाती है, बदल जाती है। जो ओरिजिनल सब्सटेंस था उसी में चेंज हो जाता है, उसी की केमिकल कॉम्पोजिशन चेंज हो जाती है, जिसके कारण नए सब्सटेंसेस बनकर के रेडी हो जाते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज ओरिजिनल सब्सटेंस से बहुत अलग होती है। तो जब भी नया सब्सटेंस बने या जब भी नए सब्सटेंसेस बने किसी चेंज में, लिख दो कि वो क्या है भाई, एक केमिकल चेंज है। फिर मैंने आपको बताया था कि क्या कभी आपको ये रियलाइज हुआ है कि यार ऐसा कैसा चेंज हो सकता है कि उस चेंज से नए सब्सटेंसेस बन करके रेडी हो जाएं। मैंने आपको ये प्रीवियस सेशन में समझाया था कि कभी आपके दिमाग में ये सवाल आया कि यार केमिकल चेंजेस में नए सब्सटेंसेस तो केमिकल चेंजेस में ही बनते हैं, है ना, नए सब्सटेंसेस तो केमिकल चेंजेस में ही बनते हैं। तो क्या कभी आपके दिमाग में ये सवाल आया कि मैम आखिर केमिकल चेंजेस में ऐसा क्या हो जाता है कि हमेशा नए substances with brand new properties जो है ना बन करके रेडी हो जाते हैं? तो उसके पीछे रीजन छुपा होता है क्या? केमिकल रिएक्शंस। कि जब भी केमिकल चेंजेस होते हैं तो उन चेंजेस में केमिकल रिएक्शंस होती हैं और उन्हीं केमिकल रिएक्शंस के कारण ओरिजिनल सब्सटेंसेस का कॉम्पोजिशन जो है वो चेंज होता है, नए सब्सटेंसेस बन जाते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज बिल्कुल ही नई होती है। तो केमिकल चेंजेस में जो इतने ड्रास्टिक बदलाव आते हैं, केमिकल चेंजेस में जो इतने ड्रास्टिक बदलाव आते हैं कि हमेशा नए सब्सटेंसेस बन करके रेडी हो जाते हैं, ये क्यों होता है? क्योंकि केमिकल चेंजेस में होती है केमिकल रिएक्शंस। अब एक केमिकल रिएक्शन क्या होती है वो हमें आज के इस सेशन में समझना है, समझेंगे। चलो इधर आओ। एक केमिकल रिएक्शन क्या होती है? कुछ नहीं, एकदम आसान शब्दों में याद करने की कोशिश करो। देखो ऐसा है, जितने आसान शब्दों में याद करने की कोशिश करोगे ना उतना ही याद रहेगा। अगर मैं आपको डिफिकल्ट लैंग्वेज में डिफिकल्ट डेफिनेशन दे दूं तो रट लोगे लेकिन समझ नहीं पाओगे, याद नहीं रख पाओगे उसको। हमें चीजों को याद रखना है, रटना नहीं है। तो एक केमिकल रिएक्शन क्या होती है, ये बात तो समझ में आ गई ना कि केमिकल चेंजेस में जो इतने ड्रास्टिक बदलाव होते हैं, केमिकल चेंजेस में जो इतने ड्रास्टिक बदलाव होते हैं कि भाई साहब केमिकल चेंजेस से हमेशा ही नए सब्सटेंसेस बन करके निकल के आ जाते हैं और उन नए सब्सटेंसेस की जो प्रॉपर्टीज हैं वो भी काफी नई होती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उन केमिकल चेंजेस में क्या होता है, केमिकल रिएक्शंस होती हैं। केमिकल चेंजेस में क्या होता है, केमिकल रिएक्शंस हो रही होती हैं।
आई बात समझ में? तो केमिकल चेंजेस में केमिकल रिएक्शंस होती हैं और उन्हीं केमिकल रिएक्शंस के कारण नए सब्सटेंसेस बन करके रेडी हो जाते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज भी एकदम ब्रांड न्यू होती हैं। अब हमें पकड़ना है कि भाई साहब ये केमिकल रिएक्शन होती क्या भला है। कुछ नहीं, केमिकल रिएक्शन एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें कि नए सब्सटेंसेस बन जाते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज एकदम नई होती हैं। आई मेरी बात समझ में? सिंपल डेफिनेशन है, एकदम simple. The process in which new substances which with new properties are formed. एक ऐसी प्रोसेस जिसमें कि नए सब्सटेंसेस बनते हैं नई प्रॉपर्टीज के साथ, from one or more substances. देखो एक सब्सटेंस बना है तो वो कहीं ना कहीं किसी दूसरे सब्सटेंस से ही तो बना होगा। जैसे कि ये लैक्टिक एसिड है तो ये कहाँ से बना? आसमान से टपका क्या? जमीन से होगा क्या? नहीं, ये लैक्टिक एसिड लैक्टोज से ही बना है। ये इथेनॉल और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये कहाँ से आए? आसमान से टपके, जमीन से हो गए, पानी में बहते हुए आए क्या? ना, ये ethanol and carbon dioxide glucose से ही बने हैं। तो जब भी कोई नया सब्सटेंस या सब्सटेंसेस बनते हैं, जब भी कोई नया सब्सटेंस या नए सब्सटेंसेस बनते हैं तो वो कहाँ से बनते हैं? जो पुराने ओरिजिनल सब्सटेंसेस हैं उन्हीं से बनते हैं यार। लैक्टिक एसिड कहाँ से बना? लैक्टोज से बना। इथेनॉल एंड कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से बने? ग्लूकोज से बने। तो सीधी सी बात है, what is a chemical reaction? Chemical reaction basically एक ऐसी प्रोसेस होती है, केमिकल रिएक्शन एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें कि नए सब्सटेंसेस बनते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज बहुत ही नई होती हैं। कहाँ से बनते हैं? From one or more substances is called chemical reaction. किस्सा ही खत्म। आज के बाद कोई पूछेगा कि यार बताओ केमिकल रिएक्शन क्या होती है, तो मुंह पे जाकर के उसके बोलना कि केमिकल रिएक्शन एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें कि हमेशा नए सब्सटेंसेस बनते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज एकदम नई होती है, from one or more substances. खत्म। तो whenever a chemical change takes place, जब भी कोई केमिकल चेंज होता है तो समझ जाना कि उस केमिकल चेंज में केमिकल रिएक्शन होती है। हम अभी तक क्या बोल रहे थे? हम अभी तक यही तो बोल रहे थे ना कि केमिकल चेंज में नए सब्सटेंसेस बनते हैं। मैं बार बार आपसे बोल रही हूँ, पिछले सेशन में भी कहा था, इस सेशन में भी मैंने आपको कम से कम दस बार तो बोल ही दिया है, दस तो नहीं, दो तीन बार तो बोल ही दिया है कि फिजिकल चेंजेस में कभी भी कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता है। फिजिकल चेंजेस में कभी भी कोई नया सब्सटेंस नहीं बनता है, लेकिन केमिकल चेंजेस में केमिकल चेंजेस में हमेशा नए सब्सटेंसेस बनते हैं। भाई पहचान ही वही होती है।
कि एक चेंज हुआ है। देखो आपके सामने ना किसी ने एक चेंज ला करके रख दिया है, अब आपको उस चेंज के बारे में कुछ नहीं पता, आपने बस सामने वाले से ये पूछ लिया कि ये बताओ कि इस चेंज में कोई नया सब्सटेंस बना है क्या। मेरी बात समझ में आई कि आपके सामने एक चेंज ला करके किसी ने रख दिया और आपसे बोला कि बताओ ये फिजिकल चेंज है या केमिकल चेंज है। अब आपको कुछ नहीं पता उस चेंज के बारे में कि इस चेंज में क्या हुआ है, कैसे हुआ है, आपको कुछ नहीं पता। बस आपने सामने वाले से ये पूछ लिया कि ये बताओ कि इसमें कोई नया सब्सटेंस बना है क्या, उसने बोला हाँ बना है, तो तुरंत बोलना ये क्या होगा, केमिकल चेंज होगा। क्योंकि केमिकल चेंजेस में क्या होते हैं, नए सब्सटेंसेस बनते हैं। आई मेरी बात समझ में? तो अभी तक हम यही तो पढ़ते आए हैं पिछले सेशन से कि केमिकल चेंजेस में नए सब्सटेंसेस बनते हैं, केमिकल चेंजेस में नए सब्सटेंसेस बनते हैं, लेकिन कैसे बनते हैं? तो केमिकल चेंजेस में होती है केमिकल रिएक्शंस, और उन रिएक्शंस के कारण नए सब्सटेंसेस बनते हैं। तो अभी तक जो हम शाबाशी दे रहे थे किसको, केमिकल चेंजेस को, कि वाह क्या केमिकल चेंज है, नया सब्सटेंस या नए सब्सटेंसेस बनकर के रेडी हो गए हैं। तो केमिकल चेंज को शाबाशी देने की जरूरत नहीं है। केमिकल चेंज में जो केमिकल रिएक्शन हो रही है उस रिएक्शन को शाबाशी दो, क्योंकि उस रिएक्शन के कारण ही नए सब्सटेंसेस बन रहे हैं या नया सब्सटेंस बन रहा है जिसकी प्रॉपर्टीज बहुत नई होती हैं। तो केमिकल चेंज नहीं, केमिकल चेंज के अंदर हो रही केमिकल रिएक्शन को बोलो कि वाह बेटा क्या रिएक्शन है, क्योंकि उन केमिकल रिएक्शन के कारण ही नए सब्सटेंसेस या नया नया एक सब्सटेंस या नए सब्सटेंसेस बनते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज बहुत नई होती है। समझे? चलो, whenever a chemical change occurs we can say that a chemical reaction has taken place. जब भी कोई केमिकल चेंज होता है, आंख बंद करके बोल दो कि जब भी कोई केमिकल चेंज होता है तो समझ जाओ वहां पे क्या हुई है, कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन हुई है। जब केमिकल रिएक्शन होगी तभी जो है ना नया सब्सटेंस या नए सब्सटेंसेस बनते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज बहुत नई होती हैं। So whenever a chemical change occurs, लिखो कमेंट सेक्शन में स्पैम कर दो कि मैम आज के बाद आंख बंद करके बोलेंगे कि अच्छा केमिकल चेंज हुआ है मतलब यहाँ पे केमिकल रिएक्शन हुई होगी, यहाँ पर केमिकल चेंज हुआ है इसका मतलब यहाँ पर केमिकल रिएक्शन हुई होगी, यहाँ पर केमिकल चेंज हुआ है तो मान लो कि वहां पर क्या हुई होगी, क्या हुई होगी, केमिकल रिएक्शन हुई होगी। और रिएक्शन के कारण ही क्या होता है, नए सब्सटेंस या नए सब्सटेंसेस बन जाते हैं with brand new properties. So when whenever a chemical change occurs we can say that a chemical reaction has taken place. The process in which new substances with new properties are formed from one or more substances, it is called a chemical reaction. अब देखो ऐसा है, ये ना एक इतनी इंपॉर्टेंट लाइन है कि मैं मतलब मैं क्या बोलूं, मैं सोचती हूँ कि इस लाइन का भी एक टैटू करवा लेती हूँ ताकि तुम लोग को जो है ना, जितने बार मैं पढ़ाने आऊँ उतने बार तुम लोग को ये टैटू दिखे और तुम लोग को याद रह जाए। क्या देखो यहाँ पे एटम्स ऑफ वन एलिमेंट, जब हम बात करते हैं एक केमिकल रिएक्शन की, कान खोल के सुनो, जब हम बात करते हैं एक केमिकल रिएक्शन की तो उस केमिकल रिएक्शन में atoms of one element don't get changed into atoms of another element, only the rearrangement of atoms takes place in a chemical reaction. अब आप बोलोगे कि मैम ये जो लाइन है इसका मतलब तो हमें सच में समझ में नहीं आया, आप ही बता दो। ठीक है, बताती हूं मैं, सुनो ध्यान से सुनो मेरी बातों को। हर एक सब्सटेंस जो है ना एलिमेंट का बना होता है, हर एक सब्सटेंस एलिमेंट का बना होता है। अब एलिमेंट्स तो यार कितने सारे होते हैं, क्लास नाइन में पढ़ के आए होंगे आप, sodium, potassium, hydrogen, chlorine, neon, ये वो ये वो, कितने सारे एलिमेंट्स होते हैं यार। और कितने सारे एलिमेंट्स तो हमारे खुद के बॉडी में होते हैं। तो एलिमेंट्स के बारे में आपको नॉलेज तो है, है ना। और एक एलिमेंट किसका बनता है? उसके रिस्पेक्टिव एटम्स का बनता है। इसका मतलब क्या कि अगर मेरे पास किसी ने मुझे तोहफे में कैल्शियम एलिमेंट दिया है तो उस कैल्शियम एलिमेंट में क्या होगा? एटम्स होंगे। किसके? सोडियम के। कैल्शियम एलिमेंट है तो उस एलिमेंट में कैल्शियम के एटम्स ही होंगे। सोडियम एलिमेंट है तो उस एलिमेंट में सोडियम के ही एटम्स होंगे। क्लोरीन एलिमेंट है तो क्लोरीन एलिमेंट में क्लोरीन के ही एटम्स होंगे। तो एक एलिमेंट में उसी के रिस्पेक्टिव एटम्स होते हैं, किसी दूसरे एलिमेंट के एटम्स जो ना घुस करके नहीं आ जाते हैं, घुसपैठिए नहीं होते हैं एलिमेंट के एटम्स। कि एक एलिमेंट है तो उस एलिमेंट में केवल उसी के एटम्स होंगे, दूसरा एलिमेंट है तो उस दूसरे एलिमेंट में उसी एलिमेंट के एटम्स होंगे, ठीक है ना। तो हर सब्सटेंस जो है वो किसी ना किसी एलिमेंट का तो बना ही होता है। या ये भी पॉसिबल है बहुत सारे सब्सटेंसेस ऐसे होते हैं जो कि एक से ज्यादा एलिमेंट्स के बने होते हैं, एक से ज्यादा एलिमेंट्स के बने होते हैं। तो सपोज यहां पर मेरे पास एक सब्सटेंस है, यहां पर मैं आपको ये समझा रही हूं कि केमिकल रिएक्शन में इस लाइन का, इस स्टेटमेंट का मतलब क्या है जिसका मैं टैटू करवाने वाली हूँ। देखो यहाँ पे मेरे पास एक सब्सटेंस है, ठीक है ना। ये सब्सटेंस बना हुआ है दो एलिमेंट से। कौन से दो एलिमेंट्स? तो element A and element B. अब आप बोलोगे कि मैम ये कौन से नए एलिमेंट्स पैदा हो गए, हमें तो पता ही नहीं चला। अरे एग्जाम्पल के लिए मैंने बोला है कि एक एलिमेंट ए है और दूसरा एलिमेंट बी है, तो ये सब्सटेंस बना हुआ है दो एलिमेंट्स से, element A and element B. तो जाहिर सी बात है जो एलिमेंट ए है, जो एलिमेंट ए है उसमें क्या होंगे?
एलिमेंट ए के एटम्स होंगे। जो एलिमेंट बी है उसमें क्या होगा? बी के एटम्स होंगे। किसके एटम्स होंगे? बी के एटम्स होंगे, है ना। तो ये मेरे पास एक सब्सटेंस है, प्यारा सा सुंदर सा, जो कि बना हुआ है दो एलिमेंट्स का, element A and element B. Element A में ए के एटम्स होंगे, एलिमेंट बी में बी के एटम्स होंगे। अब क्या हुआ, इस सब्सटेंस में कुछ चेंज हुआ, इस सब्सटेंस में कुछ चेंज हुआ। कौन सा चेंज? Chemical change. इसका मतलब क्या कि यहां पर डेफिनेटली केमिकल रिएक्शन हुई होगी। क्या हुई होगी? केमिकल रिएक्शन हुई होगी, केमिकल रिएक्शन हुई होगी। और इस केमिकल रिएक्शन से हुआ क्या? इस केमिकल रिएक्शन से इस केमिकल रिएक्शन से बेसिकली क्या समझा है मैंने कि जब भी केमिकल रिएक्शन होती है तो नए सब्सटेंस नया सब्सटेंस या नए सब्सटेंसेस बनते हैं कि नहीं बनते हैं? तो यहां पर भी तो केमिकल रिएक्शन हुई है, तो जाहिर सी बात है नया सब्सटेंस यहां भी बना होगा। चलो बना देते हैं, नया सब्सटेंस यहां पर हम बना देते हैं। ये क्या बन गया? एक नया सब्सटेंस बन गया। लेकिन ये जो नया सब्सटेंस बना है इसमें कौन से एलिमेंट्स होंगे? दिमाग लगाओ जरा। क्या समझाया था मैंने आपको कि जब भी केमिकल चेंज होता है तो मान के चलिए कि उस केमिकल चेंज में केमिकल रिएक्शन हुई है। जब भी कोई केमिकल चेंज होता है तो मान के चलिए उस चेंज में केमिकल रिएक्शन हुई ही हुई है। और जब भी केमिकल रिएक्शन होती है तो एक नया सब्सटेंस या और भी नए सब्सटेंसेस बन जाते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज बहुत नई होती है। और ये नए सब्सटेंसेस कहाँ से बने हैं? ये नए सब्सटेंसेस बनते हैं पुराने वाले सब्सटेंसेस से ही। आई मेरी बात समझ में कि जो नए सब्सटेंसेस बने हैं ये कहाँ से बन रहे हैं? आसमान से टपक रहे, जमीन से उग रहे हैं ना। जो पुराने वाले सब्सटेंसेस है ना उन्हीं से क्या हो रहे हैं, नए सब्सटेंसेस बन रहे हैं। एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था, क्या दिया था? लैक्टिक एसिड बना था। आप तो बोलोगे कि मैम लैक्टिक एसिड के दही के तो आप पीछे ही पड़ गई हो। हाँ पढ़ूंगी, तब तक पड़ी रहूंगी जब तक कि तुम लोग को बात समझ में नहीं आ जाती है। लैक्टिक एसिड बना था कि नहीं बना था? Lactic acid brand new substance है, उसकी प्रॉपर्टीज ब्रांड न्यू है, लेकिन लैक्टिक एसिड कहां से आया था? भगवान ने ऊपर से टपकाया था या जमीन से उगा था? ना, लैक्टो जो लैक्टोज था, मिल्क में जो लैक्टोज था उसी लैक्टोज से लैक्टिक एसिड बना था। Similarly ethanol and carbon dioxide ये कहां से आए थे? ग्लूकोज से ही आए थे। तो केमिकल चेंज हुआ तो मान के चलो कि वहां पर केमिकल रिएक्शन हुई है, और केमिकल रिएक्शन हुई है तो जाहिर सी बात है केमिकल रिएक्शन हुई है तो जाहिर सी बात है एक नया सब्सटेंस या नए सब्सटेंसेस जिनकी प्रॉपर्टीज एकदम नई होती हैं वो तो बन के ही रहेंगे, चाहे जो हो जाए, चाहे जो हो जाए। केमिकल रिएक्शन हुई है तो नए नया सब्सटेंस या नए सब्सटेंसेस जिनकी प्रॉपर्टीज एकदम नई होती है वो तो बन के ही रहते हैं। लेकिन ये नया सब्सटेंस या नए सब्सटेंसेस कहाँ से आते हैं? तो जो पुराने वाले सब्सटेंसेस हैं, जो पुराने वाले सब्सटेंसेस हैं जो कि रिएक्शन में पार्टिसिपेट किए थे, केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट किए थे, वही वाले पुराने सब्सटेंसेस से नए सब्सटेंसेस आते बनते हैं। तो मेरे पास तो ये था पुराना सब्सटेंस, ये था पुराना सब्सटेंस जिसमें कि केमिकल रिएक्शन हुई थी। ये क्या था? मुंह देखो इसका, यह है पुराना सब्सटेंस जिसमें कि केमिकल रिएक्शन हुई थी। अरे यार ये क्या है? ये एक पुराना सब्सटेंस है जिसमें कि केमिकल रिएक्शन हुई थी। ये पुराना सब्सटेंस दो एलिमेंट्स से मिलके बना था, बने भी हुए हैं, एक एलिमेंट ए एक एलिमेंट बी। तो ये पुराना सब्सटेंस दो एलिमेंट्स से बना था, element A and element B. Element A में एलिमेंट ए के एटम्स होते हैं, बी में बी के एलिमेंट, बी एलिमेंट में बी के एटम्स होते हैं। उसी में केमिकल रिएक्शन हुई। तो केमिकल रिएक्शन जब हुई तो केमिकल रिएक्शन से देखो क्या बना, केमिकल रिएक्शन से एक नया सब्सटेंस बन गया। ये क्या बन गया? एक नया सब्सटेंस बन गया। रिएक्शन से एक नया सब्सटेंस बन गया। लेकिन ये नया सब्सटेंस कहां से आया होगा? इस पुराने सब्सटेंस से ही आया होगा। मेरी बात को सुन लो, ये जो नया सब्सटेंस आया है ये कहां से आया है? ये पुराने सब्सटेंस से ही आया है। तो मेरा अब आपसे सवाल ये है, जैसे कि लैक्टिक एसिड लैक्टोज से आता है, ethanol and carbon dioxide glucose से आते हैं, वैसे ही ये नया सब्सटेंस पुराने सब्सटेंस से ही आया है। तो मेरा आपसे सवाल ये है कि मुझे अब ये बता दो कि ये जो नया सब्सटेंस बना है इसमें कौन से एलिमेंट्स होंगे? क्या कोई दूसरे एलिमेंट्स आ जाएंगे? C, D, E, F, X, Z, Y, ऐसे कुछ नए एलिमेंट्स आ जाएंगे क्या इस नए सब्सटेंस में? नहीं, एलिमेंट्स तो वही होंगे जो आपको पुराने सब्सटेंस में मिले थे। कौन से एलिमेंट्स थे पुराने सब्सटेंस में? ए और बी, ये दो एलिमेंट्स थे पुराने सब्सटेंस में। तो यही दो एलिमेंट्स और उनके रिस्पेक्टिव एटम्स आपको मिलने वाले हैं इस नए वाले सब्सटेंस में भी। पुराने सब्सटेंस में जो एलिमेंट्स थे और उन एलिमेंट्स के जो रिस्पेक्टिव एटम्स थे, वही एलिमेंट्स और उनके रिस्पेक्टिव एटम्स आपको मिलने वाले हैं नए वाले सब्सटेंस में भी। कौन कौन से? अरे लिखो ना, लिखो। ये रहा ए, और ये रहा बी, कितना गंदा लिखा है बी। बी, ए में ए के एटम्स होंगे, ए में ए के एटम्स होंगे और बी में बी के एटम्स होंगे। ये लो, खुश। तो ये लॉजिक आपको नहीं भूलना है, चाहे कुछ भूल जाओ, अपना नाम भूल जाओ, ये नहीं भूलना है कि केमिकल चेंज हुआ है तो केमिकल रिएक्शन हुई है, केमिकल चेंज हुआ है तो केमिकल रिएक्शन हुई है, और उस केमिकल रिएक्शन से हमेशा ही, उस केमिकल रिएक्शन से हमेशा ही एक नया सब्सटेंस या एक से ज्यादा नए सब्सटेंसेस, ऐसा नहीं कि हमेशा एक ही नया सब्सटेंस बनता है। इथेनॉल एंड कार्बन डाइऑक्साइड दोनों बने थे ना, तो जब भी केमिकल चेंज होता है तो केमिकल रिएक्शन होती है, केमिकल चेंज होता है तो केमिकल रिएक्शन होती है, और उस केमिकल रिएक्शन से हमेशा, उस केमिकल रिएक्शन से हमेशा एक नया सब्सटेंस या एक से ज्यादा नए सब्सटेंसेस बन जाते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज एकदम नई होती हैं, एकदम नई होती हैं। आई मेरी बात समझ में? और वो जो नया सब्सटेंस या जो नए सब्सटेंसेस बन रहे हैं वो कहाँ से बन रहे हैं? पुराने वाले सब्सटेंस से ही बन रहे हैं। जिन सब्सटेंस ने रिएक्शन में पार्टिसिपेट किया था वो कौन है? वो है पुराने सब्सटेंसेस, और उन पुराने सब्सटेंसेस से ही नए वाले सब्सटेंसेस या एक नया सब्सटेंस बनता है। ऐसा नहीं है कि जो नए सब्सटेंस बने हैं केमिकल चेंज में, केमिकल रिएक्शन में, वो आसमान से उड़ के आए हैं या ज़मीन से हो गए ना। जो पुराने सब्सटेंसेस हैं उन्हीं से क्या होता है, नए सब्सटेंसेस बनते हैं। तो जाहिर सी बात है कि पुराने सब्सटेंस में जो भी एलिमेंट्स होंगे वही एलिमेंट्स आपको नए सब्सटेंस में भी देखने को मिलेंगे। फिर आप मुझसे बोलोगे अच्छा एक काम करते हैं, इस चीज को हम इस वाले एग्जाम्पल से भी समझ लेते हैं। ये देखो, ये क्या है? ये है lactose, this one is lactose, और ये क्या है? लैक्टिक एसिड है, ठीक है ना। अब अब आप बोलोगे कि मैम हमें ये याद करना पड़ेगा क्या? नहीं, याद नहीं करना है, बस आपको मैं एक्सप्लेन करने के लिए दिखा रही हूँ, ठीक है ना। अगर आप इस लैक्टोज की शक्ल को देखोगे तो इस लैक्टोज की शक्ल में, इसके स्ट्रक्चर में आपको कार्बन एलिमेंट भी मिलेगा, है ना, कार्बन एलिमेंट भी मिलेगा, हाइड्रोजन एलिमेंट भी मिलेगा और ऑक्सीजन एलिमेंट भी मिलेगा। अरे लैक्टोज को देखो ना, इसके स्ट्रक्चर में आपको कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन ये तीनों ही एलिमेंट्स दिखेंगे। कार्बन एलिमेंट भी, हाइड्रोजन एलिमेंट भी एंड ऑक्सीजन एलिमेंट भी, ठीक है। तो ये तीन एलिमेंट्स सी एच ओ है ना, W H O, C H O, तो लैक्टोज में लैक्टोज में आपको ये तीन एलिमेंट्स मिले। कौन कौन से? कार्बन, Hydrogen and oxygen. अरे लैक्टोज में आपको ये तीन एलिमेंट्स मिले, कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। अब जरा लैक्टिक एसिड की शक्ल देख लो, लैक्टिक एसिड में आपको कौन कौन से एलिमेंट्स दिख रहे हैं? लैक्टिक एसिड में भी आपको कार्बन एलिमेंट दिखेगा, हाइड्रोजन एलिमेंट दिखेगा, और तो और लो बोलो ऑक्सीजन एलिमेंट भी दिख गया। इसका मतलब क्या, क्या समझाया था इतनी देर से कि लैक्टोज से ही लैक्टिक एसिड बनता है। जब दही जमता है ना दूध से, तो लैक्टोज से ही क्या होता है, लैक्टिक एसिड बनता है। लैक्टोज is पुराना सब्सटेंस, हिंदी में लिख दूं पुराना सब्सटेंस। लैक्टोज क्या है? पुराना सब्सटेंस है। लैक्टिक एसिड क्या है? ये नया सब्सटेंस है, ये नया सब्सटेंस है। आई बात समझ में? तो लैक्टोज पुराना है, लैक्टिक एसिड नया सब्सटेंस है। इस पुराने सब्सटेंस में भाई जो नया सब्सटेंस है लैक्टिक एसिड, वो कहां से आया है, कहां से बना है? पुराने सब्सटेंस लैक्टोज से ही आया है। पुराने सब्सटेंस में लैक्टोज में आपको कौन कौन से एलिमेंट्स नजर आए थे? सी एच ओ। पुराने सब्सटेंस लैक्टोज में आपको कौन कौन से एलिमेंट्स नजर आए थे? कौन कौन से एलिमेंट्स नजर आए थे? C H O, carbon, hydrogen and oxygen. और यही तीनों एलिमेंट्स आपको लैक्टिक एसिड जो कि एक नया सब्सटेंस है उसमें भी मिले। ऐसा नहीं हुआ कि पहले आपको पुराने सब्सटेंस में लैक्टोज में आपके पास कार्बन था और लैक्टिक एसिड में कार्बन की जगह फॉस्फोरस आ गया, या जो लैक्टोज है उसमें हाइड्रोजन था तो लैक्टोज से जो लैक्टिक एसिड बना उसमें हाइड्रोजन की जगह पे क्लोरीन आ गया। ऐसा नहीं होता। पुराने सब्सटेंस में जो एलिमेंट्स हैं वही एलिमेंट्स, पुराने सब्सटेंस में जो एलिमेंट्स हैं वही एलिमेंट्स आपको नए सब्सटेंस में भी देखने को मिलेंगे। आई बात समझ में कि लैक्टोज एक पुराना सब्सटेंस था, लैक्टिक एसिड एक नया सब्सटेंस था, लैक्टोज से ही लैक्टिक एसिड बना, पुराने सब्सटेंस से ही नया सब्सटेंस बना। तो पुराने सब्सटेंस में ये तीन एलिमेंट्स थे, पुराने सब्सटेंस में ये तीन एलिमेंट्स थे, तो नए सब्सटेंस में भी ये तीन एलिमेंट्स आपके सामने चले आए मुंह उठा करके, कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। अब डेफिनेटली इस एग्जाम्पल को देख करके आपके दिमाग में एक सवाल आएगा कि मैम अगर आप ये बोल रहे हो कि केमिकल रिएक्शन में एक नया सब्सटेंस बनता है या नए सब्सटेंसेस बनते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज पुराने सब्सटेंस या सब्सटेंसेस से बहुत अलग होती हैं, ठीक है। फिर दूसरी तरफ आप ये बोल रहे हो कि पुराने सब्सटेंस में जो एलिमेंट्स मिलते हैं वही सब्सटेंस पुराने सब्सटेंस में जो एलिमेंट्स मिलते हैं रिएक्शन के बाद जो नया सब्सटेंस है, जो नए सब्सटेंसेस बने हैं उनमें भी उनमें भी आपको वही एलिमेंट्स दिखते हैं, है ना। मैंने आपको दो बातें बताई कि भाई केमिकल रिएक्शन में हमेशा ही नया सब्सटेंस या नए सब्सटेंसेस बनते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज बहुत अलग होती है, और ये सब्सटेंसेस कहाँ से आते हैं? पुराने सब्सटेंसेस से ही आते हैं। पहली बात तो मैंने आपसे ये बोली। दूसरी बात मैंने आपसे ये बोली कि केमिकल रिएक्शन में जो पुराने सब्सटेंस हैं, पुराने सब्सटेंस में जो भी एलिमेंट्स हैं, पुराने सब्सटेंस में जो भी एलिमेंट्स हैं वही सारे एलिमेंट्स आपको नए वाले सब्सटेंसेस में भी देखने को मिलते हैं कि भाई पुराने सब्सटेंस से पुराने सब्सटेंस में केमिकल रिएक्शन हुई, उससे बन गया नया सब्सटेंस। तो पुराने सब्सटेंस में जो एलिमेंट्स थे, पुराने सब्सटेंस में जो एलिमेंट्स थे वही सारे एलिमेंट्स आपको नए वाले सब्सटेंस में भी देखने को मिलेंगे। कि यहाँ पर पुराना सब्सटेंस कौन सा था? लैक्टोज। नया कौन सा था? Lactic acid. Lactose में भी कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन एलिमेंट्स थे और लैक्टिक एसिड में भी carbon, hydrogen and oxygen elements हैं। इसका मतलब ये कि मैम ये तो अब जो है ना हमारे दिमाग से ऊपर जा रहा है कि अगर सेम सेम एलिमेंट्स हैं, अगर पुराने और नए सब्सटेंसेस में सेम सेम एलिमेंट्स हैं, सेम टू सेम, यहाँ पर भी सी एच ओ, यहाँ पर भी सी एच ओ, तो फिर ये नया सब्सटेंस कहाँ से कहलाया? ये तो पुराने सब्सटेंस जैसे ही हो गया ना। अगर इसमें सी एच ओ है और अगर इसमें भी सी एच ओ है तो फिर ये तो जो है सब्सटेंस, ये नया सब्सटेंस कहाँ से हुआ? नया सब्सटेंस तो ये तब कहलाता ना जब इसमें कार्बन की जगह पे सोडियम आ जाता, H की जगह पे क्लोरीन आ जाता, O की जगह पे फॉस्फोरस आ जाता, तब हम बोलते कि अरे वाह, जो नया सब्सटेंस है उसमें तो नए एलिमेंट्स आ गए हैं। तो हम बोलते कि हाँ सब्सटेंस में नए एलिमेंट्स आ गए हैं, इसीलिए सब्सटेंस क्या हो गया, नया हो गया है। यहाँ पर तो आप बोल सकते हो कि एलिमेंट्स तो जो है वो सेम ही चल रहे हैं, रिएक्शन के पहले भी यही एलिमेंट्स थे, रिएक्शन के बाद भी यही एलिमेंट्स हैं। तो पुराने सब्सटेंस में जो एलिमेंट्स थे वही सारे एलिमेंट्स आपको नए सब्सटेंसेस में भी देखने को मिलेंगे। तो फिर वो सब्सटेंसेस नए कैसे कहलाए? नए ऐसे कहलाए इसलिए ऐसे कहलाए कि एलिमेंट्स तो सेम है, लेकिन एलिमेंट्स के एटम्स का जो अरेंजमेंट है, एलिमेंट्स के एटम्स का जो अरेंजमेंट है ना, वो बदल जाता है। एलिमेंट्स तो यहां पर भी सी एच ओ थे और यहां पर भी सी एच ओ थे, लेकिन यहां पर आप बोल सकते हो कि लैक्टिक एसिड जब बना तो इन elements carbon, hydrogen and oxygen, in elements के एटम्स का जो अरेंजमेंट है वो चेंज हो गया। यहां पर तीनों ही एलिमेंट्स के एटम्स का अरेंजमेंट कुछ और था, लेकिन यहां पर इन तीनों ही एलिमेंट्स के एटम्स का अरेंजमेंट कुछ और हो गया। बेसिकली एलिमेंट्स के एटम्स क्या हो गए, रीअरेंज हो गए। तो हम बोलते हैं कि भाई ये क्या है, एक नया सब्सटेंस बन गया। साड़ी को ऐसे पहनो तो हम बोलेंगे कि वाह, ये कितनी जो है ना मॉडर्न तरीके से साड़ी पहनी हुई है। या अगर पल्ला यहाँ से ले लो तो हम बोलेंगे कितनी ट्रेडिशनल तरीके से जो है साड़ी पहनी है ना, वो उल्टा पल्ला सीधा पल्ला होता है ना, ऐसा कुछ कुछ, शायद इसको उल्टा बोलते हैं और इसको सीधा बोलते हैं, ऐसा कुछ तो भी होता है। तो साड़ी का पल्ला ऐसे ले लो तो हमने वेस्टर्न तरीके से क्या करा है, साड़ी को पहनी है। और अगर हमने पल्ला ऐसे ले लिया जैसे हमारी दादी नानी लेती है, तो लोग बोलेंगे कि अरे कितने ट्रेडिशनल तरीके से जो है ना साड़ी पहनी है। तो पल्ले का जो रीअरेंजमेंट हुआ है, पल्ले का जो रीअरेंजमेंट हुआ है उससे स्टाइल तो बदल गई ना। एक वेस्टर्न स्टाइल थी और ऐसे करने पर ट्रेडिशनल स्टाइल हो गई, तो पल्ले का रीअरेंजमेंट करने पर स्टाइल बदली कि नहीं बदली? तो यहां पर भी ऐसे ही हो रहा है कि कहने को तो पुराने सब्सटेंस से नया सब्सटेंस बना है, पुराने सब्सटेंस से नया सब्सटेंस बना है, तो पुराने सब्सटेंस में जो एलिमेंट्स थे, पुराने सब्सटेंस में जो एलिमेंट्स थे वही सारे एलिमेंट्स नए सब्सटेंस में भी देखने को मिले। Carbon, hydrogen, oxygen, lactic acid में भी कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, लेकिन फर्क क्या हुआ फिर? अगर यहां पर भी सेम सेम एलिमेंट्स, यहां पर भी सेम सेम एलिमेंट्स, फर्क क्या हुआ? फर्क ये हुआ कि भाई एलिमेंट्स के एटम्स का अरेंजमेंट बदल गया, एलिमेंट्स के जो एटम्स है ना वो रीअरेंज हो गए। तो रीअरेंजमेंट से क्या हुआ, एक नया ही सब्सटेंस बनकर के रेडी हो गया। तो ये पूरी कहानी मैंने आपको इसलिए सुनाई थी क्योंकि मैं आपको ये वाला पॉइंट एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रही थी कि atoms of one element don't get changed into atoms of another element. कि केमिकल रिएक्शन हुई है, नए सब्सटेंसेस, केमिकल रिएक्शन हुई है, पुराने सब्सटेंस से नए सब्सटेंस या नया सब्सटेंस या नए सब्सटेंसेस बन रहे हैं, तो पता चला एलिमेंट्स ही क्या हो गए, बदल गए।
अब कार्बन के जो एटम्स हैं वो सोडियम के एटम्स बन गए, हाइड्रोजन के जो एटम्स हैं वो क्लोरीन के एटम्स बन गए। ऐसा नहीं होता कि जब भी केमिकल रिएक्शन होती है तो atoms of one element don't get changed into atoms of another element, only the rearrangement of atoms take place takes place in a chemical reaction. आप इसको वैसे भी समझ सकते हो कि सपोज अब आपके पास दो सब्सटेंसेस हैं, ठीक है ना, आपके पास दो सब्सटेंसेस हैं जिनमें केमिकल रिएक्शन हो रही है। आपके पास दो सब्सटेंसेस हैं जिनमें केमिकल रिएक्शन हो रही है। पहला सब्सटेंस ये है और दूसरा सब्सटेंस ये है। अभी तक तो हम एक ही एक सब्सटेंस ले रहे थे जिसमें कि केमिकल रिएक्शन हो रही थी। अब देखो, अब आपके पास बेसिकली दो पुराने सब्सटेंसेस आ गए हैं ना। ये क्या है? ये पुराने सब्सटेंसेस हैं जिनमें क्या होने वाला है, जिनमें केमिकल रिएक्शन होने वाली है। सी आर मतलब वो वाला सी आर नहीं, सी आर मतलब कि केमिकल रिएक्शन होने वाली है। तो आपके पास अब दो पुराने सब्सटेंसेस हैं, एक ये वाला और एक ये वाला। ये जो ये जो सब्सटेंस है, अरे जो ये पुराना सब्सटेंस है ना, ये बना हुआ है दो एलिमेंट से, कौन सा? ए और बी। और जो ये सब्सटेंस है पुराना वाला, ये भी बना हुआ है दो एलिमेंट्स से, सी एंड डी। अब क्या होगा, इनके बीच में केमिकल रिएक्शन होगी। केमिकल रिएक्शन जब होगी तो पता है क्या होने वाला है? ये जो अभी आपको इस सब्सटेंस में ए और बी एलिमेंट्स के बीच में इतना प्यार दिख रहा है ना, ये टूटेगा। अरे जो ये एक सब्सटेंस था ना, ये बना हुआ था ए और बी एलिमेंट्स से। जो ये सब्सटेंस था, जो ये सब्सटेंस था, ये बना हुआ था सी और डी एलिमेंट्स से। इनके बीच में क्या हुआ, अब केमिकल रिएक्शन हुई। तो जब केमिकल रिएक्शन हुई तो यहां पर अभी आपको इस सब्सटेंस में ए और बी एलिमेंट्स के बीच में जो इतना प्यार दिख रहा है ना, वो प्यार टूटेगा। मतलब कि ए और बी एलिमेंट अलग अलग हो जाएंगे, ए और बी एलिमेंट अलग अलग हो जाएंगे। सिमिलरली इस सब्सटेंस में जो सी और डी एलिमेंट्स के बीच में, सी और डी एलिमेंट्स के बीच में जो आपको इतना प्यार दिख रहा था वो टूटेगा। इसका मतलब कि सी और डी एलिमेंट्स भी क्या होंगे, अलग अलग हो जाएंगे। अब क्या होगा, अब नया कॉम्बिनेशन बनेगा। कैसे? ए सी के साथ जुड़ जाएगा। जैसे कि होता है ना कि हमारा एक बेस्ट फ्रेंड होता है, जब उससे हमारी लड़ाई हो जाती तो हम क्या करते हैं, उसको जलाने के लिए, उसको सबक सिखाने के लिए क्या करते हैं, किसी दूसरे के साथ जाकर के दोस्ती कर लेते हैं। तो ए और बी बेस्ट फ्रेंड्स थे, सी और डी बेस्ट फ्रेंड्स थे, इनके बीच में लड़ाई हो गई।
तो ए ने बी से दोस्ती खत्म कर ली, सी ने डी से दोस्ती खत्म कर ली। अब क्या हुआ, बी को जलाने के लिए ए जो है सी के साथ जाकर के दोस्ती कर लेता है। बी को जेलस फील, मतलब बी को जेलस फील करवाने के लिए ए जो है वो सी के साथ जाकर के दोस्ती कर लेता है। तो एक नया कॉम्बिनेशन क्या बन गया, ए सी बन गया। सिमिलरली डी को जलाने के लिए सी, ये तो हो गया ना, हाँ ठीक है। फिर इसके बाद में जो डी है वो सी को जलाने के लिए, डी जो है सी को जलाने के लिए क्या करता है, बी के साथ जाकर के जुड़ जाता है। डी सी को जलाने के लिए बी के साथ जाकर के जुड़ जाता है। तो एक यहां पर एक और नया कॉम्बिनेशन बन गया, कौन सा, बी डी। तो एक नया सब्सटेंस ये बना, एक नया सब्सटेंस ये बन गया। तो ये क्या बन गए दोनों, ये बन गए न्यू सब्सटेंसेस। ये क्या बन गए, ये बन गए न्यू सब्सटेंसेस। अब आप देखो रिएक्शन के पहले आपके पास कौन कौन से एलिमेंट्स थे, ये मत देखो कि किसके साथ किसकी दोस्ती थी, कौन किसका बेस्ट फ्रेंड था। मैं आपसे बस इतना पूछ रही हूं कि जरा ये देख लो कि रिएक्शन के पहले आपके पास कौन कौन से एलिमेंट्स थे। तो आप बोलोगे कि ma'am A B C and D, reaction के पहले हमारे पास ये चार एलिमेंट्स थे। रिएक्शन के बाद आपके पास कौन से एलिमेंट्स आए हैं, रिएक्शन के बाद आपके पास कौन से नए एलिमेंट्स आए हैं। तो आप बोलोगे कि मैम रिएक्शन के बाद हमारे पास ए बी सी डी, ये तो वही वाले एलिमेंट्स आ गए हैं, कोई नया एलिमेंट नहीं आया है। एग्जैक्टली, कोई नया एलिमेंट यहां पर अपना मुंह आकर के नहीं दिखाता है, रहते तो पुराने वाले एलिमेंट्स हैं, लेकिन क्या हुआ, नए कॉम्बिनेशन बन गए, एटम्स का रीअरेंजमेंट हो गया भाई। जो ए एलिमेंट के एटम्स थे, देखो रिएक्शन के पहले क्या था कि ए एलिमेंट के जो एटम्स थे वो सी एलिमेंट के एटम्स के साथ जुड़े हुए थे, लेकिन रिएक्शन के बाद में क्या हुआ, जो गड़बड़ हो गई, हाँ रिएक्शन के पहले रिएक्शन के पहले जो ए एलिमेंट के एटम्स थे वो बी एलिमेंट के एटम्स के साथ जुड़े हुए थे, लेकिन फिर उनके बीच में लड़ाई हो गई, तो एटम्स ने बोला कि भाड़ में जाओ। एलिमेंट ए के एटम्स ने बोला बी एलिमेंट के एटम्स से कि तुम भाड़ में जाओ, हम तो किसी और से जाकर के दोस्ती करेंगे। तो अब देखो एटम्स का रीअरेंजमेंट हो गया। एलिमेंट ए के जो एटम्स हैं, अब सुनो, एलिमेंट ए के जो एटम्स हैं अब एलिमेंट सी के एटम्स के साथ जाकर के जुड़ जाएंगे, एलिमेंट सी के एटम्स के साथ जाकर के जुड़ जाएंगे। सिमिलरली सी और डी के बीच में भी लड़ाई हुई थी, तो डी एलिमेंट रिएक्शन के पहले रिएक्शन के पहले जो एलिमेंट डी है उसके एटम्स एलिमेंट सी के एटम्स के साथ जुड़े हुए थे। रिएक्शन बेटा रिएक्शन के पहले रिएक्शन के पहले एलिमेंट डी के एटम्स, एलिमेंट डी के एटम्स रिएक्शन के पहले एलिमेंट डी के एटम्स एलिमेंट सी के एटम्स के साथ जुड़े हुए थे। डी के एटम्स सी के एटम्स के साथ जुड़े हुए थे, लेकिन फिर हो गई लड़ाई, तो एलिमेंट डी के एटम्स ने बोला एलिमेंट सी के एटम से कि तुम भाड़ में जाओ, हम अपनी दोस्ती करेंगे अब एलिमेंट बी के एटम्स के साथ। तो अब रिएक्शन के बाद में क्या हुआ, रिएक्शन के बाद अब डी एलिमेंट के जो एटम्स हैं वो बी एलिमेंट के एटम्स के साथ जुड़ गए। तो यहां पर हुआ ना एटम्स का रीअरेंजमेंट। एलिमेंट्स तो वही थे, रिएक्शन के पहले भी एबीसीडी, रिएक्शन के बाद भी एबीसीडी, लेकिन क्योंकि एलिमेंट के एटम्स का रीअरेंजमेंट हो गया तो आपके पास दो एंटायरली न्यू सब्सटेंसेस बन करके रेडी हो गए। और जब भी न्यू सब्सटेंसेस बन करके रेडी होते हैं तो क्या बोलते हैं कि अरे केमिकल चेंज हुआ है भाई, केमिकल रिएक्शन हुई होगी। अब समझ में आया कि मैंने ये क्यों लिखा हुआ है कि जब भी केमिकल रिएक्शन होती है तो एक नया सब्सटेंस या एक से ज़्यादा नए सब्सटेंसेस बनते हैं। सुनो, बात का निचोड़ है ये, कंक्लूजन है ये कि जब भी केमिकल रिएक्शन होती है तो एक नया सब्सटेंस या एक से ज़्यादा नए सब्सटेंसेस बन जाते हैं। कैसे बन जाते हैं? पुराने सब्सटेंसेस से ही बनते हैं। जब भी केमिकल रिएक्शन होती है ना बेटा, तो हमेशा एक नया सब्सटेंस या एक से ज़्यादा नए सब्सटेंसेस जो है बन करके रेडी हो जाते हैं। एक या एक से ज़्यादा नए सब्सटेंसेस बन करके रेडी हो जाते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज भी बहुत नई होती हैं। और वो नया सब्सटेंस या नए सब्सटेंसेस कैसे बने हैं? तो पुराने वाले सब्सटेंसेस से ही बने हैं, पुराने वाले सब्सटेंसेस से ही बने हुए हैं। आई बात समझ में? तो जाहिर सी बात है जो पुराने सब्सटेंसेस होंगे उनमें जो एलिमेंट्स होंगे वही सारे एलिमेंट्स आपको नए सब्सटेंसेस में भी देखने को मिलेंगे। ये मत सोचना कि मैम जो पुराने वाले सब्सटेंसेस हैं उनमें जो एलिमेंट्स होंगे वो तो पुराने हो गए होंगे, अब उनसे जब नया सब्सटेंस बनेगा तो उसमें तो ब्रांड न्यू एलिमेंट्स आएंगे ना, एलिमेंट्स तो वही रहते हैं। बेस्ट एग्जाम्पल मैंने आपको दिया है कि वो है लैक्टोज, ये है लैक्टिक एसिड। लैक्टोज से ही बनता है क्या? Lactic acid. Lactose में भी carbon, hydrogen and oxygen elements होते हैं। लैक्टिक एसिड में भी, नए सब्सटेंस में भी carbon, hydrogen and oxygen elements होते हैं। यानी कि जो एलिमेंट्स पुराने वाले सब्सटेंस में थे वही सारे एलिमेंट्स नए वाले सब्सटेंसेस में भी आ गए हैं, वही सारे एलिमेंट्स नए सब्सटेंसेस में भी आए हैं। ऐसा नहीं होता कि एलिमेंट्स जो है ना बदल ही जाएं, नहीं बदलते, वही रहते हैं। लेकिन अगर एलिमेंट्स वही रहते हैं, बदलते नहीं हैं, तो फिर नया सब्सटेंस कैसे बन जाता है? तो बेसिकली एलिमेंट्स के एटम्स का अरेंजमेंट चेंज हो जाता है। एलिमेंट्स के जो एटम्स है ना वो रीअरेंज हो जाते हैं, जैसे कि मैंने आपको ये वाला एग्जाम्पल दिया कि रिएक्शन के पहले भी चार एलिमेंट्स थे A B C D, reaction के बाद भी चार एलिमेंट्स थे ए बी सी डी, वही वाले एलिमेंट्स। लेकिन अब क्या हुआ, एलिमेंट्स के एटम्स का रीअरेंजमेंट हो गया। पहले ए बी के साथ था, सी डी के साथ था, अब ए सी के साथ है और बी डी के साथ है। अब बताइए, अब बताइए। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी ये बात जो मैं इतनी देर से चिल्ला चिल्ला के बोल रही हूँ समझ में आई होंगी। अब देखो ऐसा है कि एन सी ई आर टी की तीन एक्टिविटीज़ हैं, उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। एन सी ई आर टी में ना बहुत कुछ दिया रहता है काम का, लेकिन कहीं ना कहीं हम उस चीज़ को रियलाइज़ करना भूल जाते हैं, छोड़ देते हैं कि अरे एन सी ई आर टी की एक्टिविटी कौन पढ़ता है, पढ़ना चाहिए। देखो मैं पढ़ाती हूँ। एक्टिविटी वन पॉइंट वन क्या बोलती है? Clean up magnesium ribbon. अब आप बोलोगे कि मैम ये मैग्नीशियम रिबन कहाँ से आएगा? केमिस्ट्री लैब में सब मिलता है, ठीक है ना। तो क्लीन अप मैग्नीशियम रिबन आपके सिलेबस में है, तो आपका क्या बोलेंगे, आपकी ड्यूटी बनती है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप ये एक्सपेरिमेंट होते हुए देखो। अब मैं तो आपको करके नहीं बता सकती हूँ, ऑब्वियस सी बात है ना। आपके स्कूल में जो लैब्स हैं, जो केमिस्ट्री लैब है ना, वहाँ पर सब चीज़ें अवेलेबल होती हैं, तो आप अपनी टीचर से जाकर के रिक्वेस्ट करिए कि मैम सिलेबस में है तो ये एक्टिविटी प्लीज़ करवा दो। अगर हर एक बच्चे बच्चा ये एक्टिविटी खुद अपने लेवल पर परफॉर्म नहीं कर सकता है तो भाई जो टीचर है वो परफॉर्म करके बता दे, कम से कम टीचर परफॉर्म करके बता दे तो सब बच्चों को दिखाई दे जाएगा, समझ में आ जाएगा, है कि नहीं। लेकिन करना तो ज़रूरी है। देखो यहाँ पे एक मैग्नीशियम रिबन लेना है, तीन से चार सेंटीमीटर लंबा, ये नहीं कि इतना लंबा ले रहे हैं, नहीं, तीन से चार सेंटीमीटर लंबा क्या करना है हमको, एक मैग्नीशियम रिबन लेना है। बाय अच्छा, उसको हमें क्लीन करना है। कैसे क्लीन करना है? तो जो सैंड पेपर होता है, सैंड पेपर को हिंदी में क्या बोलते हैं, शायद रैकमार बोलते हैं, शायद ऐसा कुछ तो भी बोलते हैं, ठीक है ना। वो सैंड पेपर होता है, उससे जो है मैग्नीशियम के रिबन मैग्नीशियम के रिबन को साफ करना है, क्लीन करना है, ताकि कुछ इम्प्योरिटी, कुछ डर्ट वगैरह ना रह जाए। Hold it with a pair of tongs, जैसे कि हमारे घर में आ, रोटी पलटने के वो चिमटे होते हैं ना, वैसे ही केमिस्ट्री लैब में टोंग्स होते हैं, है ना। तो उस टोंग से आपको क्या करना है, ऐसे कैंची जैसे होते हैं, उस टोंग से आपको क्या करना है, मैग्नीशियम रिबन को पकड़ना है, हाथ से नहीं पकड़ना है, टोंग से पकड़ना है। Burn it Using a spirit lamp और अ बर्नर, और उसको जलाना है फिर मैग्नीशियम रिबन को बर्नर की मदद से या स्पिरिट लैम्प की मदद से। और फिर इसके बाद में जब वो जलेगा ना तो नीचे कुछ राख निकलती है, उस ऐश को आपको कलेक्ट करना है एक वॉच ग्लास में। Burn the magnesium ribbon keeping it away as far as possible from your eyes, और जितना हो सके अपनी आंखों से दूर रख करके जो है मैग्नीशियम रिबन को आप जलाइएगा, अदरवाइज इंजरी हो सकती है, ठीक है ना। अब ये दिखता कैसे है वो मैं आपको बता देती हूँ, दिखता कैसे है वो मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ देखिए, ठीक है। तो अब दो मिनट के लिए अपना पूरा फोकस आप इस वीडियो पर डालिए। दो मिनट के लिए इस वीडियो को एकदम ध्यान से देखिए। आप ये रियलाइज करेंगे कि इस वीडियो में कितने बेहतरीन तरीके से मैग्नीशियम रिबन को जलाया जा रहा है, ठीक है। पहली बात तो ये है कि मैग्नीशियम रिबन को ऐसे टोंग से पकड़ा गया है, है ना। देखो मैग्नीशियम रिबन को ऐसे टोंग से पकड़ा गया है, हाथ से नहीं पकड़ा गया है। और फिर टोंग की मदद से मैग्नीशियम रिबन को पकड़ करके ऐसे जलाया जा रहा है, ठीक है। और कितने बेहतरीन तरीके से ये रिबन जल रहा है। तो अब अगर मैं आपसे पूछूं कि ज़रा मुझे ये बताओ, इस वीडियो को ही देख करके मुझे ये बताओ कि जो मैग्नीशियम रिबन की बर्निंग हो रही है, जो मैग्नीशियम रिबन जल रहा है, तो इसके जलने में, मैग्नीशियम रिबन के बर्निंग में खास बात क्या है? वीडियो को देख करके ही समझ में आ जाएगा। इसीलिए मैंने कहा था कि दो मिनट के लिए वीडियो को एकदम ध्यान से देखो। ध्यान से देखा होगा तो समझ में भी आ गया होगा। मैं आपसे बस इतना पूछ रही हूँ कि ज़रा मुझे ये बता दो कि यहाँ पर जो मैग्नीशियम रिबन जल रहा है, यहाँ पर जो मैग्नीशियम रिबन जल रहा है, तो इसके जलने में क्या खास बात है? खास बात ये है, देखो यहाँ पर, कि जो मैग्नीशियम रिबन है ना, वो कितनी बढ़िया सी वाइट फ्लेम के साथ जल रहा है, है कि नहीं? देखो ना, जो रिबन है, देखो कितनी बढ़िया वाइट फ्लेम के साथ जल रहा है। चाहे यहां देख लो, फिर चाहे यहां देख लो, दोनों ही वीडियोस की कहानी तो एक ही है। दोनों ही वीडियोस में मैग्नीशियम रिबन को ही जलाया जा रहा है। तो यहां पर भी आप देख सकते हो कि जब रिबन को जलाते हैं तो रिबन कितनी बढ़िया सी, देखो ऐसी वाइट फ्लेम के साथ जलता है। जब रिबन को जलाते हैं ना, मैग्नीशियम रिबन को, तो रिबन कितनी बढ़िया वाइट फ्लेम के साथ, वाइट फ्लेम के साथ जलता है। कौन? Magnesium ribbon. ठीक है, तो ये खास बात आपको पता होनी चाहिए। इसलिए मैं कह रही हूँ कि आ, ये जो एक्सपेरिमेंट है ना, ये जो एक्टिविटी है आपकी एन सी ई आर टी में दी गई है, तो जाहिर सी बात है आपके सिलेबस में है, तो आप अपने स्कूल टीचर से रिक्वेस्ट कर सकते हैं, करना चाहिए कि मैम हमको एक बार ये एक्सपेरिमेंट, एक बार ये एक्टिविटी परफॉर्म करवा दीजिए, ताकि आप लोगों को बेहतर तरीके से आ, ये चीज़ें समझ में आएंगी, है ना। तो सीधी सी बात है कि जब भी मैग्नीशियम रिबन जलता है तो एक बढ़िया सी वाइट फ्लेम के साथ, एक बढ़िया सी वाइट फ्लेम के साथ रिबन जलता है। ठीक है, चलो देखो क्या बोलती है एन सी ई आर टी की activity. Clean a magnesium ribbon about three to four centimetre long. बहुत लंबा से रिबन नहीं लेना है, छोटा सा ही लेना है ना, तीन से चार centimetre long by rubbing it. अच्छा, साफ कैसे करना है? सैंड पेपर से रब करके, घिस करके। Hold it with a pair of tongs, हाथ से नहीं पकड़ना है। Burn it using a spirit lamp और a burner and collect the ash. और क्या करना है? ऐश कलेक्ट करनी है। ऐश मतलब कि राख। जैसे पेपर को हम जलाते हैं तो राख बनती है ना, वैसे ही जब रिबन को जलाते हैं, जब हम मैग्नीशियम रिबन को जलाते हैं तो भी पीछे क्या होता है? राख निकलती है, राख प्रोड्यूस होती है, ऐश प्रोड्यूस होती है। तो ये आप बोल सकते हो ना कि जो मैग्नीशियम रिबन की बर्निंग है उसकी ये दूसरी खास बात है। पहली खास बात क्या थी? अरे मैग्नीशियम रिबन के बर्निंग की पहली खास बात क्या थी कि जो रिबन है वो एक बढ़िया सी वाइट फ्लेम के साथ जलता है। जो रिबन है वो एक बढ़िया सी वाइट फ्लेम के साथ जलता है, ये पहली खास बात थी। दूसरी खास बात क्या है कि जब रिबन जलता है ना तो क्या बनती है? राख बनती है, ऐश प्रोड्यूस होती है, जिसे हमें कलेक्ट करना है वॉच ग्लास में। किस खुशी में? एन सी ई आर टी ने बोला है ना, इसलिए। Burn the magnesium ribbon keeping it away as far as possible from your eyes. जितना हो सके उतना दूर करके जो है ना, मतलब अपनी आंखों से उतना दूर करके रिबन को जलाना है, क्योंकि भाई बहुत ही बढ़िया सी वाइट फ्लेम निकलती है ना जब रिबन जलता है। अरे देखो ना, जब रिबन जलता है तो कुछ इस तरीके से बहुत ही बढ़िया सी वाइट फ्लेम प्रोड्यूस होती है। तो कहीं इस फ्लेम से आंखों में कुछ डैमेज ना हो जाए, इसीलिए बोला गया है कि प्रिकॉशन लो और जितना हो सके अपनी आंखों से दूर करके रिबन को जलाओ। अब देखो ऑब्जर्वेशन क्या होंगे हमारे। Magnesium ribbon burns with a dazzling white flame. जो रिबन है कौन सा? मैग्नीशियम रिबन। जो मैग्नीशियम रिबन है ना बेटा जी, जो मैग्नीशियम रिबन है ना, ये जलता है एक डेजलिंग वाइट फ्लेम के साथ। रिबन जलता है डेजलिंग वाइट फ्लेम के साथ। बहुत इंपॉर्टेंट है ये point. And changes into a white powder, मतलब कि जब हम रिबन को जलाते हैं ना तो रिबन वो वो अलग बात है, वो वाला कॉन्सेप्ट हो गया अपना क्या कि जब रिबन जलता है, है ना, जब रिबन जलता है तो डेजलिंग वाइट फ्लेम प्रोड्यूस होती है, वो कॉन्सेप्ट हो गया। अब सुनो दूसरी खास बात कि जब रिबन जलता है ना तो रिबन बेसिकली कन्वर्ट हो जाता है एक वाइट पाउडर में। अब आप बोलोगे कि मैम राख भी बन रही है, वाइट पाउडर भी बन रहा है, ये क्या मसला है? अरे वाइट पाउडर को ही हम क्या बोल रहे हैं, ऐश बोल रहे हैं, राख बोल रहे हैं। कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है ना। तो जैसे कि हम पेपर को जलाते हैं तो काली काली राख बनती है, तो हमारे दिमाग में कहीं ना कहीं ये हो जाता है कि यार राख जो है ना वो ब्लैक कलर की होती है, ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है ना। जब हम मैग्नीशियम रिबन को जलाते हैं तो वो बेसिकली रिबन कन्वर्ट हो जाता है एक वाइट पाउडर में, एक वाइट पाउडर प्रोड्यूस होता है जिसको हम बोलते हैं क्या, उसकी राख। एक बात मुझे बताना ज़रा, ये जो वाइट पाउडर है जिसको कि हम रिबन की राख बोल रहे हैं, ऐश बोल रहे हैं, ये हमारे पास पहले से था क्या? भाई जब आपने मैग्नीशियम रिबन जलाना शुरू किया था, है ना, तो क्या पहले से आपके पास ये वाइट पाउडर या मैग्नीशियम रिबन की राख थी क्या, ऐश थी क्या? ये तो वही वाली बात हो गई कि पेपर जलाया नहीं और उसके पहले ही क्या आ गई हमारे पास, उसकी राख आ गई। भाई राख तो तभी आएगी ना जब आप किसी चीज़ को जलाओगे, पेपर को जलाओगे तब ना राख निकलेगी, तब ना राख प्रोड्यूस होगी। वैसे ही जब मैग्नीशियम रिबन को जलाया गया था, जब जलाने की शुरुआत हो रही थी तब राख नहीं थी, तब ये वाइट पाउडर नहीं था। जब मैग्नीशियम रिबन को जला देते हैं तब बनता है क्या ये वाइट पाउडर। इसका मतलब क्या कि वाइट वाइट पाउडर पहले नहीं था, वाइट पाउडर पहले नहीं था, वाइट पाउडर बाद में बना है। मतलब कि नया सब्सटेंस बना है भाई, पहले कहाँ था वाइट पाउडर, जब रिबन जल गया तब ना बना वाइट पाउडर। इसका मतलब वाइट पाउडर क्या है, एक नया सब्सटेंस है। और जब भी एक नया सब्सटेंस बनता है तो हम क्या बोलते हैं कि यहाँ पर केमिकल चेंज हुआ होगा। भाई इतने देर से समझा रही हूँ यार, अब तो समझ जाओ कि जब भी एक नया सब्सटेंस बनता है, जब भी एक नया सब्सटेंस बनता है तो हम क्या बोलते हैं कि केमिकल चेंज हुआ है। जब भी एक नया सब्सटेंस बनेगा या जब भी एक नया सब्सटेंस बनता है तो हम बोलते हैं कि वहां पर केमिकल चेंज हुआ है, और केमिकल चेंज बोले तो केमिकल रिएक्शन। तो डेफिनेटली यहां पर केमिकल रिएक्शन हुई है, डेफिनेटली यहां पर केमिकल रिएक्शन हुई है। मैंने आपको बताया ना कि हम क्या कर रहे हैं, पिछले सेशन से केमिकल चेंज की पीठ थपथपाते आ रहे हैं कि वाह क्या केमिकल चेंज है, नए सब्सटेंसेस जो है ना बन गए हैं, या एक नया सब्सटेंस जो है बन गया है केमिकल चेंज में। असली में शाबाशी किसे मिलनी चाहिए? केमिकल चेंज में होने वाली केमिकल रिएक्शन को, क्योंकि जब केमिकल रिएक्शन होती है ना तभी एलिमेंट्स के एटम्स का रीअरेंजमेंट होता है। जब केमिकल रिएक्शन होती है तभी एलिमेंट्स के एटम्स का रीअरेंजमेंट होता है और तभी नए सब्सटेंसेस बनते हैं। तो यहाँ पर भी तो व्हाइट पाउडर जो कि एक नया सब्सटेंस है बना कि नहीं बना? कैसे बना? तो डेफिनेटली यहाँ पर केमिकल रिएक्शन हुई होगी। ये व्हाइट पाउडर, ये राख पहले हमारे पास नहीं थी, जब रिबन जला उसके बाद में बनी। इसका मतलब क्या कि जब रिबन जला, जब रिबन की बर्निंग हुई, जब मैग्नीशियम रिबन जला उस समय केमिकल रिएक्शन हुई और उस केमिकल रिएक्शन से क्या मिला हमें? प्रोडक्ट, व्हाइट पाउडर यानी कि राख। तो definitely this product is magnesium oxide. ये है क्या? इस व्हाइट पाउडर को हम क्या बोलते हैं? मैग, मैग्नीशियम ऑक्साइड बोलते हैं। और ये कब बनता है? Due to the reaction between the magnesium. आप बोलोगे कि मैम मैग्नीशियम क्या आ, अपने आप ही जो है ना रिएक्ट कर लेता है? रिएक्ट करने के लिए कोई चाहिए भी तो, हाँ चाहिए है ना, कौन है? तो मैग्नीशियम रिबन को एयर में ही तो बर्न किया जा रहा है ना भाई। क्लास एट में पढ़ते कि नहीं पढ़ते हैं कि किसी भी चीज़ को जब हम जलाते हैं, कंबशन करते हैं, तो कंबशन का सपोर्टर चाहिए होता है। कंबशन का सपोर्टर कौन? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन जो है कंबशन को सपोर्ट करता है कि हाँ कंबशन तुम लगे रहो, हम तुम्हें क्या करेंगे, सपोर्ट करेंगे। तो जब भी हम किसी चीज़ की बर्निंग करते हैं, कंबशन करते हैं, तो कंबशन का हमें सपोर्टर चाहिए होता है, जिसे हम बोलते हैं ऑक्सीजन। ऑक्सीजन कहाँ से मिलती है? तो एयर में तो है ना ऑक्सीजन भर भर के, उसी से ले लेते हैं। तो जब मैग्नीशियम रिबन को हम जला रहे हैं, जब मैग्नीशियम रिबन का हम कंबशन कर रहे हैं, तो कंबशन कहाँ कर रहे हैं? एयर में कर रहे हैं कि नहीं कर रहे? तो एयर में क्या है? ऑक्सीजन है, और उसी ऑक्सीजन से क्या होगा? मैग्नीशियम रिएक्ट कर जाएगा। मैग्नीशियम रिबन का जो मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम रिबन का जो मैग्नीशियम है वो एयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन के साथ में रिएक्ट कर जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पर मैग्नीशियम और ऑक्सीजन की रिएक्शन हो जाएगी। रिबन में जो मैग्नीशियम है और एयर में जो ऑक्सीजन है, रिबन में जो मैग्नीशियम है, एयर में जो ऑक्सीजन है, उनके बीच में रिएक्शन हो जाएगी और रिएक्शन से ही यहाँ पर क्या बनने वाला है भाई? मैग्नीशियम ऑक्साइड बनने बनने वाला है।
और यही मैग्नीशियम ऑक्साइड क्या होता है, ये व्हाइट पाउडर जिसे हम क्या बोलते हैं, मैग्नीशियम रिबन की राख बोलते हैं। आई बात समझ में? तो इतनी ज़रूरी होती है केमिकल रिएक्शन, और इसको पढ़ाना उतना ही ज़रूरी होता है। केमिकल रिएक्शन मतलब समझे कि भाई रिएक्शन हो रहा है। केमिकल रिएक्शन में क्या हो रहा है? केमिकल रिएक्शन में आप बोल सकते हो कि आ, नया सब्सटेंस बन रहा है। ये जो हमने एग्जाम्पल लिया, ये जो हमारी एक्टिविटी है एन सी ई आर टी की, इसमें केमिकल रिएक्शन किन के बीच में हुई है? तो रिबन में जो मैग्नीशियम है और एयर में जो ऑक्सीजन है, उनके बीच में हुई है रिएक्शन। अल्टीमेटली क्या बनता है? मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाता है। अब देखो यहाँ पे रिएक्शन के पहले आपके पास क्या था? रिएक्शन के पहले आपके पास मैग्नीशियम एलिमेंट था, ऑक्सीजन एलिमेंट था। अरे रिएक्शन के पहले आपके पास दो एलिमेंट्स थे, एक तो मैग्नीशियम और दूसरा ऑक्सीजन। रिएक्शन के बाद भी क्या हुआ? रिएक्शन के बाद भी आपके पास वही दो एलिमेंट्स रहे, मैग्नीशियम एंड ऑक्सीजन। लेकिन यहां पर क्या हुआ? एलिमेंट्स के एटम्स का रीअरेंजमेंट हो गया, इससे कि नया सब्सटेंस बन गया, प्रोडक्ट बन गया। आई बात समझ में? एक चीज यहां पर मैं आपको और बता देती हूँ, रिएक्शंस में जो पार्टिसिपेट करते हैं सब्सटेंसेस उनको हम बोलते हैं रिएक्टेंट्स, एंड जो नतीजा निकल करके आता है रिएक्शन का, केमिकल रिएक्शन का, उन्हें हम बोलते हैं प्रोडक्ट्स। जैसे कि यहाँ पर जो हमने एग्जाम्पल लिया, इसमें ये दोनों कौन थे? Magnesium and oxygen reactants. भाई जो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करेगा वो रिएक्टेंट, जो रिएक्शन का रिजल्ट होता है उसको हम क्या बोलते हैं? प्रोडक्ट। कि भाई रिएक्शन से ये बना है, ये प्रोड्यूस हुआ है। तो रिएक्शन से क्या प्रोड्यूस हुआ? मैग्नीशियम ऑक्साइड, व्हाइट पाउडर, राख, ऐश, है ना। तो मैग्नीशियम रिबन जब जलता है तो क्या प्रोड्यूस हुआ? रिएक्शन तो हुई, क्या प्रोड्यूस हुआ? Magnesium oxide. तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा प्रोडक्ट। ये क्या हो जाएगा? प्रोडक्ट। और रिएक्शन में पार्टिसिपेट किसने किया था? इन दोनों ने, मैग्नीशियम और ऑक्सीजन ने। तो ये क्या हो जाएंगे? They will be reactants. ये क्या हो जाएंगे? रिएक्टेंट्स। आगे बात समझ में? तो एक रिएक्शन में रिएक्टेंट्स होते हैं एंड प्रोडक्ट्स होते हैं। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। Next activity, take lead nitrate solution in a test tube, add potassium iodide solution to this. यहां पे दिख रहा है, अब कहने को तो टेस्ट ट्यूब बोला गया है, लेकिन हमने टेस्ट ट्यूब नहीं लिया, हमने सीधे बीकर उठाए। क्यों? क्योंकि हमारे पास लेड नाइट्रेट, लेड नाइट्रेट और क्या बोलते हैं उसको, पोटेशियम आयोडाइड, ये कुछ ज्यादा ही थे। ये भी सोल्यूशन है ये भी सोल्यूशन है ना, एक्वस सोल्यूशन। तो हमारे पास लेड नाइट्रेट और पोटेशियम आयोडाइड कुछ ज़्यादा ही क्वांटिटी में थे, तो हमने जज्बात में आकर के टेस्ट ट्यूब की जगह पे क्या ले लिए हैं, बीकर ले लिए हैं, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, एक्सपेरिमेंट तो उसमें भी हो सकता है। यहाँ देखो, अब इस ये भी कैसा होता है, कलरलेस होता है। ये भी क्या होता है, एक कलरलेस लिक्विड होता है, लिक्विड। और ये जो पोटेशियम आयोडाइड है ये भी क्या होता है, कलरलेस लिक्विड। ये भी क्या होता है, कोई कलर नहीं, कोई कलर नहीं, एकदम क्या बोलते हैं उसको, बेकलर। ठीक है, देख सकते हो कि सपोज इस टेस्ट ट्यूब में क्या है, इस टेस्ट ट्यूब में है लेड नाइट्रेट, सॉरी बीकर में है ना, इसमें क्या है, लेड नाइट्रेट है। इस बीकर में क्या है, ये सफेद सफेद पानी जैसा, मतलब सफेद नहीं, कलरलेस पानी जैसी अपीयरेंस रखने वाला, ये क्या है, लेड नाइट्रेट है इस बीकर में। और ये जो बीकर है इसमें जो आपको दिख रहा होगा आ, क्या बोलेंगे उसको, लिक्विड, ये क्या है, सपोज पोटेशियम आयोडाइड है। तो आप देख सकते हो कि दोनों कैसे हैं, कलरलेस लिक्विड्स हैं। लेड नाइट्रेट भी, लेड नाइट्रेट भी और पोटेशियम आयोडाइड भी। अरे lead nitrate colourless, potassium iodide ये भी कैसा, कलरलेस, एकदम पानी जैसे नजर आ रहे हैं। लेकिन जब तक इनको अलग अलग रखा गया ना दोनों को, जब तक lead nitrate and potassium iodide को अलग अलग रखा गया है तभी तक ये कैसे हैं, कलरलेस हैं। जैसे ही लेड नाइट्रेट में पोटेशियम आयोडाइड डाला, जैसे ही लेड नाइट्रेट में पोटेशियम आयोडाइड डाला, देखो यहाँ पे क्या हुआ, कुछ पीला पीला हो गया, कलर चेंज हो गया। कहीं से लेकर के कहीं तक दोनों ही लिक्विड्स में, पोटेशियम आयोडाइड में एंड लेड नाइट्रेट में कोई कलर नहीं थे, लेकिन जब दोनों को मिलाया तो देखो क्या हुआ, कलर देखने को मिल रहा है, येलो कलर जो है ना अपीयर हो रहा है। ना सिर्फ येलो कलर अपीयर हो रहा है बल्कि यहाँ पर देखो कुछ जमा जमा सा लग रहा है। जमा जमा मतलब क्या, कुछ प्रेसिपिटेट बन गया है, कुछ पीपीटी, पीपीटी मतलब वो वाली नहीं, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन नहीं, पीपीटी मतलब कि कुछ प्रेसिपिटेट बन गया है। तो ये जो एक्टिविटी हुई इसके भी दो ऑब्जर्वेशंस हो गए, जैसे कि वो जो अपनी थी ना मैग्नीशियम रिबन वाली एक्टिविटी, उसके भी दो ऑब्जर्वेशंस थे। क्या ऑब्जर्वेशंस थे? पहला तो ये कि जो मैग्नीशियम रिबन है वो जलता है डेजलिंग व्हाइट फ्लेम के साथ, रिबन जलता है magnesium ribbon dazzling white flame के साथ, ठीक है। दूसरा ऑब्जर्वेशन क्या था कि राख बन जाती है, व्हाइट पाउडर, जिसे हम बोलते हैं क्या, मैग्नीशियम ऑक्साइड, ठीक है।
और जो ये जो एक्टिविटी है इसके भी आप बोल सकते हो कि दो ऑब्जर्वेशंस हैं। क्या? पहली बात तो ये कि कलर चेंज हुआ है, येलो कलर जो है ना अपीयर हुआ है। इसके अलावा आप बोल सकते हो कि चेंज इन कलर हो गया और येलो प्रेसिपिटेट बन गया है ना, बेसिकली प्रेसिपिटेट बन गया, प्रेसिपिटेट बन गया। तो यहाँ पर भी दो ऑब्जर्वेशंस हैं। क्या ऑब्जर्वेशंस हैं? एक तो कलर चेंज हुआ, दूसरा आप बोल सकते हो कि पी पी टी बन गया। ठीक है, तो lead nitrate and potassium iodide, ये क्या है? लेड नाइट्रेट, ये क्या है इस बीकर में? पोटेशियम आयोडाइड। दोनों ही कैसे हैं? कलरलेस लिक्विड है, कलरलेस सॉल्यूशंस हैं। Lead nitrate and potassium iodide ये दोनों ही कलरलेस लिक्विड्स हैं, लेकिन जब इन दोनों को मिलाते हैं तो एक पीला पीला कलर देखने को मिलता है, येलो कलर अपीयर होता है, और फिर नीचे यहाँ पर जो है ना प्रेसिपिटेट भी बन जाता है। तो दो ऑब्जर्वेशन हैं, एक तो पी पी टी बन गया प्रेसिपिटेट, और आ, कलर में जो है चेंज देखने को मिला है, येलो कलर आ चुका है। अब आप बोलोगे कि मैम ये येलो कलर अचानक से कहाँ आ गया, येलो कलर अचानक से कैसे बन गया? एक्चुअली ये जो प्रेसिपिटेट बना है ना, इसी का कलर कैसा है? येलो है। आई बात समझ में? जैसे कि रूह अफ़ज़ा होता है, उसका कलर कितना प्यारा सा मैजेंटा होता है, है ना, मैजेंटा कलर होता है किसका? रूह अफ़ज़ा का, रेड बोल लो। जब उसको आप पानी में डालते हो तो पूरे पानी का कलर रेड हो जाता है ना, वैसे यहाँ पर भी हो रहा है कि जो प्रेसिपिटेट बना है उसका कलर कैसा है? पीला। प्रेसिपिटेट जो बना है उसका कलर है कैसा? पीला। इसीलिए यहाँ पर आपको कलर चेंज देखने को मिला, यहाँ पर आपको येलो कलर जो है ना अपीयर हो रहा है। ठीक है, तो रिएक्शन जो है वो कुछ इस तरीके से होती है, मैं आपको बता देती हूँ। लेड नाइट्रेट, हाँ रिएक्शन तो हुई है, ये मत बोलना कि मैम रिएक्शन नहीं हुई है, अब नहीं बोलना रिएक्शन नहीं हुई है, अरे बिल्कुल हुई है। ये बताओ कि ये पीला पीला प्रेसिपिटेट, ये येलो प्रेसिपिटेट आपके पास पहले था क्या? पहले आपके पास लेड नाइट्रेट था, पहले आपके पास पोटेशियम आयोडाइड था, पहले आपके पास लेड नाइट्रेट था, ये लेड नाइट्रेट है, this is lead nitrate. पहले आपके पास ये लेड नाइट्रेट था और पहले आपके पास पोटेशियम आयोडाइड था, दोनों ही कैसे थे? कलरलेस लिक्विड थे। क्या आपके पास कोई पी पी टी था, प्रेसिपिटेट था? नहीं। आपके पास कोई पीला कलर था? नहीं था। लेकिन ये जो येलो पी पी टी है ये बना कि नहीं बना? इसका मतलब क्या कि जब तक दोनों की हमने मिक्सिंग नहीं करी थी, lead nitrate and potassium iodide, जब जब तक हमने मिक्सिंग नहीं करी थी तब तक कोई येलो पी पी टी नहीं बना था, लेकिन जैसे ही मिक्स कर दिया तो येलो पी पी टी बन गया। क्या बन गया? येलो पी पी टी बन गया। येलो पी पी टी बनने का मतलब क्या है कि ये एक नया सब्सटेंस बना है। अरे येलो पी पी टी पहले था क्या? नहीं था। जब दोनों लिक्विड्स को हमने मिक्स कर दिया तब जाकर के येलो पी पी टी बना है। इसका मतलब येलो पी पी टी क्या है? It is a new substance. बधाई हो, नया सब्सटेंस हुआ है, न्यू सब्सटेंस हुआ है। और अगर न्यू सब्सटेंस हुआ है, अगर न्यू सब्सटेंस हुआ है इसका मतलब क्या? अगर न्यू सब्सटेंस प्रोड्यूस हुआ है इसका मतलब क्या? केमिकल रिएक्शन हुई है। तो यहाँ पर डेफिनेटली केमिकल रिएक्शन हुई है। कैसे हुई है वो मैं आपको बता देती हूँ। देखो यहाँ पर लेड नाइट्रेट, अरे ये तो कुछ ज्यादा ही टेढ़ा हो गया, lead nitrate and potassium iodide क्या हो जाएगा? ये जो पोटेशियम है ना ये बहुत नालायक है, ये क्या करेगा ना, ये पोटेशियम जाकर के इस लेड को, इस पीबी को मुक्का मार करके इसको भगा देगा कि भाग यहाँ से। ये जो पोटेशियम है ये बहुत नॉटी है, ये लेड को जाकर के जो है ना आ, मुक्का मार देगा और बोलेगा तू भाग जाए यहाँ से। तो जो बेचारा लेड है वो डर के मारे भाग जाएगा, और जब वो भाग जाएगा तो उसकी जगह खाली हो जाएगी, और जब जगह खाली हो जाएगी तो पता है क्या होगा, ये पोटेशियम उसकी जगह पे जाकर के बैठ जाएगा और क्या बन जाएगा यहाँ पे, पोटेशियम नाइट्रेट बन जाएगा, पोटेशियम नाइट्रेट बन जाएगा। लेकिन अब ये जो लेड है ये सोचेगा कि यार मतलब ये तो अच्छी बात नहीं है, ये जो लेड है इसको पोटेशियम ने मुक्का मार करके भगा दिया था इसकी जगह से, और ये भाग भी गया था डरपोक। लेकिन फिर इसने सोचा कि हम कब तक जो है ना बेघर रहेंगे, चलो एक काम करते हैं, पोटेशियम की जो जगह खाली हुई है वहां जाकर के बैठ जाते हैं। इसका मतलब यहाँ पर लेड नाइट लेड अरे लेड आयोडाइड बन जाता है। क्या बन जाता है? लेड आयोडाइड बन जाता है। और ये जो लेड आयोडाइड बना है ना, यही होता है क्या? Yellow P P T. अब आई बात समझ में? अब देख लो जरा एक बार ध्यान से, रिएक्शन के पहले आपके पास जो जो एलिमेंट्स थे वही सारे एलिमेंट्स रिएक्शन के बाद भी आपको मिलेंगे, कोई नया एलिमेंट टपक नहीं जाएगा। रिएक्शन के पहले देखो लेड था, नाइट्रोजन, अरे देखो ना, रिएक्शन के पहले लेड, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, रिएक्शन के पहले आपके पास कौन कौन से एलिमेंट्स थे? Lead, nitrogen, oxygen, potassium, iodine. और जब रिएक्शन हो गई उसके बाद में कौन से एलिमेंट्स आए? देखो potassium, nitrogen, oxygen, lead, iodine, वही पुराने घिसे पिटे एलिमेंट्स। ऐसा तो नहीं हुआ कि नाइट्रोजन की जगह पे फास्फोरस आ गया, आयोडीन की जगह पे क्लोरीन आ गया ना। जो एलिमेंट्स रिएक्शन के पहले थे वही एलिमेंट्स रिएक्शन के बाद भी हैं। लेकिन फिर फर्क क्या हुआ, कैसे बने ये दो नए सब्सटेंसेस? क्योंकि एलिमेंट्स के एटम्स का रीअरेंजमेंट हो गया।
पहले जो लेड है वो जुड़ा हुआ था नाइट्रेट के साथ और पोटेशियम जुड़ा हुआ था आयोडीन के साथ, है ना। जो लेड है वो पहले जुड़ा हुआ था नाइट्रेट के साथ और जो पोटेशियम है वो जुड़ा हुआ था आयोडीन के साथ। फिर क्या हुआ, एलिमेंट्स के एटम्स का रीअरेंजमेंट हो गया, एलिमेंट्स के एटम्स का रीअरेंजमेंट हो गया। फिर अब जो लेड है वो जुड़ा हुआ है आयोडीन के साथ, अब जो लेड है ना वो जुड़ा हुआ है आयोडीन के साथ, क्या बन गया, लेड आयोडाइड बन गया। और जो पोटेशियम है वो जुड़ा हुआ है नाइट्रेट के साथ, तो क्या बन गया, पोटेशियम नाइट्रेट बन गया। अब बताइए हुई ना केमिकल रिएक्शन। तो जब भी आपको, मैंने क्या बोला था, कमेंट सेक्शन पे छाप डालो कि हाँ मैम जब भी जब भी आ, कोई नया सब्सटेंस बनेगा तो हम बोल देंगे कि वहां पर क्या हुआ है, केमिकल रिएक्शन हुई है, केमिकल चेंज हुआ है, तभी नया सब्सटेंस बना है, अदरवाइज नहीं बनेगा। तो यहां पर भी नया सब्सटेंस बना कि नहीं बना? पहले आपके पास येलो पी पी टी था क्या? नहीं था। कब बना? जब दोनों ही lead nitrate and potassium iodide को जब आपने मिक्स किया तब बना है। इसका मतलब डेफिनेटली येलो पी पी टी बना है तो रिएक्शन हुई होगी। क्या रिएक्शन हुई है आपके सामने लिखी हुई है, ठीक है। चलो एक और एक्टिविटी है वो भी देख लेते हैं। Take a few zinc granules in a conical flask और अ टेस्ट ट्यूब। अच्छा, एक कोनिकल फ्लास्क में देखो, कोनिकल फ्लास्क कुछ ऐसा दिखता है, पता नहीं तुम लोग गए हो केमिस्ट्री लैब कि नहीं गए हो। कोनिकल फ्लास्क ऐसा दिखता है, टेस्ट ट्यूब जो है वो ऐसी दिखती है, मतलब इतनी गंदी नहीं दिखती है, अच्छी दिखती है, मैंने गंदी बनाई है, अरे नहीं बनती है भाई, ये देखो ऐसी दिखती है, छोटी सी होती है। तो आपको करना क्या है, या तो कोनिकल फ्लास्क ले लो या ऐसी गंदी सी टेस्ट ट्यूब ले लो, इसमें जो है जिंक के ग्रैन्यूल्स डालने हैं। फिर इसके बाद में क्या करो, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी कि एच सी एल, और अगर एच सी एल ना मिले तो डाइल्यूट वाला डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड यानी कि H two S O four डाल दो। कोनिकल फ्लास्क करना कुछ नहीं है, कोनिकल फ्लास्क में या टेस्ट ट्यूब में थोड़े से जिंक ग्रैन्यूल्स डालने हैं, इसके बाद में उसमें डाइल्यूट एच सी एल या डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड डाल देना है। Caution, handle the acid with care. भाई एसिड है चाहे डाइल्यूट हो चाहे कॉन्सेंट्रेटेड हो, हमें तो ध्यान से ही हैंडल करना है क्योंकि जलना नहीं है हमें। Do you observe, अच्छा do you observe anything happening around the zinc granules? कुछ ऑब्जर्व करोगे क्या आप कि भाई जिंक ग्रैन्यूल्स जिसके ऊपर आपने क्या करा है, गर्मा गर्म डाइल्यूट एच सी एल या H two S O four डाला है, तो क्या उन जिंक ग्रैन्यूल्स के आसपास आपको कुछ होता हुआ नजर आएगा क्या? टच the conical flask, ऐसे टच करेंगे उसको, या टेस्ट ट्यूब को भी टच कर सकते हैं, भाई जो लिया है उसको टच करना है ना। Is there any change in the temperature, क्या टेम्परेचर में कुछ चेंज हुआ है क्या?
ऑब्जर्वेशन, जब हमने टेस्ट ट्यूब को या जो कोनिकल फ्लास्क था उसको जब हमने टच किया तो हमें टेम्परेचर कुछ चेंज मिला, टेस्ट ट्यूब गर्म हो गई। अगर कोनिकल फ्लास्क में किया है तो कोनिकल फ्लास्क गर्म हो जाएगा, टेस्ट ट्यूब में किया तो टेस्ट ट्यूब गर्म हो जाएगी। और ये जो यहाँ पे पूछा गया ना कि जिंक ग्रेन्यूल्स के आसपास आपको कुछ होते हुए दिखा क्या, do you observe anything happening around the zinc granules, तो बोला हाँ बबल्स बने हैं। तो ऑब्जर्वेशंस यहाँ पर हमारी दो निकल करके आई, क्या कि पहली बात तो ये कि बबल्स बने हैं। देखो जब बबल्स आपके पास सपोज एक टब है, उसमें, या टब छोड़ो, एक वो लो, क्या बोलते हैं उसको, ग्लास लो, मग्घा लो, है ना, मग लो, उसमें डालो पानी और उसमें थोड़ा सा डिटर्जेंट डाल दो, या तो लिक्विड या पाउडर, जो भी डिटर्जेंट आपके घर में हो वो डाल दो, अच्छे से मिक्स कर लो। फिर लो एक स्ट्रॉ, स्ट्रॉ डालो उस डिटर्जेंट और पानी के मिक्सचर में। पीना नहीं है उस मिक्सचर को, क्या करोगे, फूकोगे, एयर ब्लो करोगे उस मिक्सचर में। आई बात समझ में? मग्घा लो, उसमें डालो पानी, उसमें डालो डिटर्जेंट और अच्छे से मिक्स करो। मिक्स करने के बाद कपड़े नहीं धोने हैं, उसमें आप डालोगे क्या, एक ऐसा स्ट्रॉ, और स्ट्रॉ डालने के बाद ऐसे स्ट्रॉ से एयर एयर ब्लो करना, ताकि एयर कहाँ आए, एयर आए इस पानी और डिटर्जेंट के मिक्सचर में। एयर कहाँ आ जाए, इस पानी और डिटर्जेंट के मिक्सचर में आ जाए। तो बेसिकली आप कर क्या रहे हो, स्ट्रॉ डाल के पी नहीं रहे हो उसको, स्ट्रॉ डाल के आप एयर ब्लो कर रहे हो, कहाँ एयर डाल रहे हो, कहाँ, पानी और डिटर्जेंट के मिक्सचर में। इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि यहां पर आपको कुछ बुलबुले बनते हुए नजर आएंगे, बबल्स बनते हुए नजर आएंगे। जहां बबल्स बने समझ जाना कि आपने क्या करा है, एयर फूंक दी है, एयर डाल दी है डिटर्जेंट और पानी के मिक्सचर में। तो जो बबल्स का फॉर्मेशन है वो हमको यही बताता है कि कुछ, मतलब बबल्स का जो फॉर्मेशन है वो हमें यही बताता है कि कुछ गैस प्रोड्यूस हुई है, एयर जो है ना प्रोड्यूस हुई है। तो यहां पर भी जिंक ग्रेन्यूल्स के आसपास कुछ कुछ बबल्स हमको बनते हुए नजर आएंगे। तो यहां पे लिखो कि बबल्स बने हैं, बबल्स बने इसका मतलब क्या, गैस प्रोड्यूस हुई है। और जो टेम्परेचर है फ्लास्क का या टेस्ट ट्यूब का वो चेंज हो जाएगा, फ्लास्क या टेस्ट ट्यूब बहुत ही गर्म हो जाएंगे। तो दो ऑब्जर्वेशंस क्या है, पहली बात तो ये कि बबल्स बने हैं, दूसरी बात ये कि जो टेस्ट ट्यूब है वो बहुत ही गर्म हो गई है, टेम्परेचर चेंज हुआ है, ठीक है ना। ऐसा क्यों हुआ, रिएक्शन हुई है। क्या हुई है? रिएक्शन हुई है। आप बोलोगे कि मैम अब कैसे रिएक्शन हो गई? अब देखो ऐसा है कि जिस समय हमने फ्लास्क में सिर्फ जिंक ग्रैन्यूल्स डाले हुए थे, जिस समय हमने फ्लास्क में सिर्फ जिंक ग्रैन्यूल्स डाले हुए थे, एसिड ऐड नहीं किया था फ्लास्क में, उस समय फ्लास्क का टेम्परेचर एकदम सही था, एकदम नॉर्मल था। लेकिन जैसे ही हमने फ्लास्क में एसिड डाल दिया, भाई फ्लास्क में पहले से जिंक ग्रैन्यूल्स पड़े हुए थे, अब जैसे ही हमने उसी फ्लास्क में एसिड ऐड कर दिया तो फ्लास्क का टेम्परेचर चेंज हो गया, टेम्परेचर इंक्रीज हो गया। जब हमने फ्लास्क की दीवार को ऐसे टच करके देखा तो हमने ये ऑब्जर्व किया, हमने ये रियलाइज किया कि यार फ्लास्क तो गर्म हो गया है, मतलब कि टेम्परेचर इंक्रीज हुआ है, टेम्परेचर में चेंज हुआ है। तो पहले तो टेम्परेचर में चेंज नहीं हो रहा था। जब हमने फ्लास्क में केवल जिंक ग्रैन्यूल्स डाले हुए थे तब तो फ्लास्क का टेम्परेचर चेंज नहीं हुआ था, लेकिन जैसे ही हमने एसिड डाल दिया तो हुआ क्या कि जिंक ग्रैन्यूल्स और एसिड के बीच में कुछ हुआ। जिंक ग्रैन्यूल्स का जो जिंक है और एसिड, उनके बीच में कुछ हुआ और इस कुछ के कारण ही फ्लास्क का टेम्परेचर चेंज हो गया, बढ़ गया टेम्परेचर, फ्लास्क गर्म हो गया। जब हमने एसिड ऐड नहीं किया था, जब हमने फ्लास्क में एसिड ऐड नहीं किया था, उस समय फ्लास्क में कोई बबल्स नहीं थे, कोई बबल्स नहीं थे। मैंने आपको अभी अभी समझाया है कि बबल्स फॉर्म हो रहे हैं, इसका मतलब क्या कि कोई ना कोई गैस प्रोड्यूस हुई है। बबल्स का फॉर्मेशन का मतलब क्या है? जब भी किसी चेंज में जब भी किसी चेंज में बबल्स फॉर्म होते हैं, इसका मतलब क्या कि कोई गैस प्रोड्यूस होती है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक मग्गे में पानी लो, उसमें जो है ना थोड़ा सा डिटर्जेंट डालो, अच्छे से मिक्स कर दो, और फिर इसके बाद में स्ट्रॉ से क्या करो, उस डिटर्जेंट और पानी के मिक्सचर में, उस डिटर्जेंट एंड पानी के मिक्सचर में स्ट्रॉ से क्या करो, एयर ब्लो करो। तो जैसे ही एयर जाएगी डिटर्जेंट और पानी के मिक्सचर में, जैसे ही एयर जाएगी ना, आपको बुलबुले बनते हुए नजर आएंगे। तो बुलबुले जब बनते हैं इसका मतलब है कि कुछ ना कुछ गैस प्रोड्यूस हुई है। तो जब हमने फ्लास्क में केवल जिंक ग्रैन्यूल्स डाले हुए थे, जब हमने फ्लास्क में केवल जिंक ग्रैन्यूल्स डाले हुए थे, तब तो ग्रैन्यूल्स के आसपास कोई भी जो है ना बबल्स नहीं बने थे। बबल्स कब बने? बबल्स तब बने जब हमने जिंक ग्रैन्यूल्स के साथ में क्या डाल दिया, एसिड डाल दिया। जब हमने जिंक ग्रैन्यूल्स के कांटेक्ट जब हम जिंक ग्रैन्यूल्स के कांटेक्ट में कौन ले आए, एसिड ले आए, तब जाकर के बबल्स बने हैं। बबल्स मतलब क्या, गैस प्रोड्यूस हुई है।
गैस प्रोड्यूस हुई है। ये गैस पहले तो नहीं थी, कोई बबल्स नहीं थे पहले, इसका मतलब कोई गैस नहीं थी, गैस प्रोड्यूस हुई है। गैस प्रोड्यूस हुई है इसका मतलब क्या, नया सब्सटेंस प्रोड्यूस हुआ है, और नया सब्सटेंस प्रोड्यूस हुआ है इसका मतलब क्या, केमिकल रिएक्शन हुई है। अब तो मान लो कि हाँ मैम केमिकल रिएक्शन होती है, बहुत सारी केमिकल रिएक्शंस होती हैं, अभी तो ये शुरुआत है, कुछ नहीं है, ये तो बेसिक है बहुत ही। तो पहले तो आपके पास कोई बबल्स नहीं थे, जब आपने ग्रैन्यूल्स में जो है ना एसिड नहीं डाला था, कोई बबल्स नहीं थे, इसका मतलब क्या, कोई गैस प्रोड्यूस नहीं हुई थी। लेकिन जैसे ही जिंक ग्रैन्यूल्स के कांटेक्ट में एसिड आया, बबल्स प्रोड्यूस हुए, इसका मतलब है कि गैस प्रोड्यूस हो गई। तो गैस क्या हुआ, gas is a new substance, और जहां न्यू सब्सटेंस आप बोल सकते हो कि बनता है, समझ जाओ वहां पे क्या हुई है, केमिकल रिएक्शन हुई है। तो डेफिनेटली यहाँ पर क्या हुआ है, जिंक ग्रैन्यूल्स के जिंक और एसिड के बीच में केमिकल रिएक्शन हुई है, और उसी केमिकल रिएक्शन के कारण ये गैस प्रोड्यूस होती है और टेम्परेचर चेंज होता है। तो क्या होगी chemical reaction, zinc plus suppose हम लेते हैं H two S O four, ये यहां पर हो जाता है Z N S O four plus ये देखो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो जाती है। तो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है, प्रोड्यूस होती है, इसीलिए क्या होते हैं, बुलबुले बनते हैं। आई बात समझ में? तो डेफिनेटली यहां पर भी क्या हुआ है, केमिकल रिएक्शन हुई ही हुई है, केमिकल रिएक्शन हुई ही हुई है, चाहे आप जो बोल लो केमिकल रिएक्शन तो हुई है। आई बात समझ में कि किस तरीके से जिंक ग्रेन्यूल्स के जिंक और एसिड हमने लिया है dilute H two S O four, उनके बीच में रिएक्शन हुई है, Z N S O four बन चुका है और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हुई है, और इस गैस के कारण ही क्या हुआ है, बबल्स बने हैं, केमिकल रिएक्शन हुई है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। When a chemical, अच्छा अब मैं तो आपकी टीचर हूं, मुझे ये सब कुछ पता हुआ है, पहले से पता है, इसलिए मुझे पता है कि हाँ यहाँ पर केमिकल रिएक्शन हुई है, यहाँ पर केमिकल रिएक्शन हुई है, यहाँ पर भी केमिकल रिएक्शन हुई है। लेकिन आप तो बच्चे हो, आपको शायद अभी ना पता चले कि मैम मतलब कैसे केमिकल रिएक्शंस हो रही हैं, हमें तो पता ही नहीं चल रहा। क्या कोई तरीका नहीं है ये पता करने का कि हाँ यहाँ पर केमिकल रिएक्शन हुई है? बिल्कुल कुछ तरीके हैं जिनसे पता किया जा सकता है कि यहाँ पर केमिकल रिएक्शन हुई है। कैसे? तो कुछ चेंजेस होते हैं, कुछ चेंजेस होते हैं और उन चेंजेस से ही पता चलता है कि केमिकल रिएक्शन हुई है, और उन चेंजेस को ही हम क्या बोलते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस। देखो यहाँ पर, when a chemical reaction takes place some changes are observed। जब भी कोई केमिकल रिएक्शन होती है तो कुछ चेंजेस ऑब्जर्व्ड होते हैं। The easily observable Changes that take place in a chemical reaction are called characteristics of chemical reactions, यानी कि वो चेंजेस जिनको कि आप इजीली जो है ऑब्जर्व कर सकते हो। जब भी केमिकल रिएक्शन होती है तो कुछ चेंजेस होते हैं, उन चेंजेस uh, मतलब वो चेंजेस जिनको आप इजीली uh, ऑब्जर्व कर सकते हो कि हाँ भाई केमिकल रिएक्शन हो रही है, या ऐसे समझ लो कि हाँ ये चेंजेस हो रहे हैं, इन चेंजेस को हम ऑब्जर्व कर पा रहे हैं, तो डेफिनेटली इन चेंजेस के थ्रू हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर केमिकल रिएक्शन हुई है। तो उन चेंजेस को, इजीली ऑब्जर्वेबल चेंजेस को ही हम क्या बोलते हैं, जो कि केमिकल रिएक्शन में होते हैं, उन्हें ही हम बोलते हैं क्या, characteristics of chemical reactions. These changes help us to check that a chemical reaction has taken place, और इन चेंजेस से ही हमें पता चलता है कि हाँ भाई केमिकल रिएक्शन यहाँ पर हुई है। Some important characteristics of chemical reactions are, देखो सबसे पहला फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट। अभी अभी हमने देखा था वो वाली, इसीलिए मैंने कहा था कि एन सी ई आर टी की एक्टिविटीज में बहुत कुछ दिया रहता है, हमें लगता है कि ए, कौन पढ़े, नहीं नहीं पढ़ना चाहिए। अभी अभी हमने एन सी ई आर टी की एक्टिविटी पढ़ी थी, कौन सी वाली, वही lead nitrate and potassium iodide वाली। वहां पे क्या हुआ था, वहां पर कलर ही तो चेंज हुआ था, देख लो ना यहाँ पे क्या हुआ था, यहाँ पर कलर ही तो चेंज हुआ था। लेड नाइट्रेट यहाँ था, ये था पोटेशियम आयोडाइड, दोनों ही कैसे थे, कलरलेस लिक्विड्स थे, कोई कलर नहीं था। लेकिन जैसे ही दोनों को मिलाया तो देखो यहाँ पे क्या हुआ, कलर चेंज मिला कि नहीं मिला, एक येलो कलर अचानक से अपीयर हो गया कि नहीं हो गया। तो फिर या ये छोड़ो, ये पी पी टी बनता हुआ नजर आया कि नहीं आया? पहले तो कोई पी पी टी नहीं था, पहले तो कोई प्रेसिपिटेट नहीं था, ना लेड नाइट्रेट में ना पोटेशियम आयोडाइड में, कोई पी पी टी नहीं था, कोई प्रेसिपिटेट नहीं था। लेकिन जैसे ही दोनों को मिलाया तब जाकर के बना क्या, प्रेसिपिटेट, तब जाकर के बना क्या, प्रेसिपिटेट, तब जाकर के आप बोल सकते हो कि कलर में चेंज आया। तो ये जो प्रेसिपिटेट बन रहा है, ये जो प्रेसिपिटेट बन रहा है, ये जो कलर में चेंज आ रहा है, यही हमें बताते हैं क्या कि अरे भाई केमिकल रिएक्शंस हुई है। देखो यहाँ पे formation of a precipitate, some chemical reactions are, अच्छा ये भी जरूरत नहीं है कि मैम हर रिएक्शन में जो ना प्रेसिपिटेट बनी जाता है ना, हर रिएक्शन में प्रेसिपिटेट नहीं बनता है कि आप सोचो कि दुनिया की सारी रिएक्शंस में क्या होता है, प्रेसिपिटेट बनते हैं ना भाई। और भी तो हमने रिएक्शंस देखी है अभी, जिंक वाली और वो उसके पहले कौन सी देखी थी, मैग्नीशियम वाली, उसमें बना क्या प्रेसिपिटेट नहीं। फिर तो some chemical reactions are accompanied by the formation of a precipitate. कुछ केमिकल रिएक्शंस होती हैं जिनमें कि प्रेसिपिटेट बनता है। अब प्रेसिपिटेट होता क्या है, एक सॉलिड सब्सटेंस होता है जो कि दो सॉल्यूशंस को मिक्स करने पर बनता है। प्रेसिपिटेट क्या है, एक सॉलिड सब्सटेंस जो कब बनता है, दो सॉल्यूशंस को मिक्स करने पर। जब दो सॉल्यूशंस को हम ऐसे मिक्स करते हैं तो क्या बनता है, एक सॉलिड सब्सटेंस, इसको हम बोलते हैं precipitate. In the reaction between lead nitrate and potassium iodide solutions, a yellow P P T of lead iodide appears, है ना। फिर से लिख देती हूं मैं, लेड नाइट्रेट था, पोटेशियम आयोडाइड था, क्या बन जाता है, लेड आयोडाइड बन जाता है और पोटेशियम नाइट्रेट बन जाता है। तो ये जो बना है ना लेड आयोडाइड, आयोडाइड, यही होता है क्या, येलो पी पी टी। तो जैसे ही पी पी टी बनता हुआ नजर आए, जैसे ही पी पी टी बनता हुआ नजर आए, बोल देना क्या हुई है केमिकल रिएक्शन, क्योंकि there are certain chemical reactions which are accompanied by the formation of a precipitate. What is a precipitate? So basically it is a solid substance जो कि दो solutions को mix करने पर बनता है। आई बात समझ में? तो लेड नाइट्रेट पोटेशियम आयोडाइड क्या बन जाएगा, लेड आयोडाइड पोटेशियम नाइट्रेट। और ये जो लेड आयोडाइड है इसी यही क्या होता है, येलो पी पी टी। पी पी टी तो है लेकिन इसका एक कलर भी है, सिग्निफिकेंट कलर भी है, क्या मतलब स्पेसिफिक कलर भी है, क्या, येलो। तो ये मैं पूछूंगी क्विज में कि यह जो लेड आयोडाइड है इसका, इस पी पी टी का कलर क्या होता है, याद रखना। चलो एक और रिएक्शन का एग्जांपल यहाँ पे दिया गया है कि when silver nitrate solution is mixed with sodium chloride solution, है ना, सिल्वर नाइट्रेट सोल्यूशन को सिल्वर नाइट्रेट सोल्यूशन को जब हम मिक्स करते हैं किसके साथ, सोडियम क्लोराइड के साथ, N A C L के साथ, तो क्या होता है, एक व्हाइट पी पी टी बन जाता है सिल्वर क्लोराइड का, सिल्वर क्लोराइड का एंड uh, अच्छा, और साथ में क्या बन जाएगा, सोडियम नाइट्रेट बन जाएगा। ठीक है, तो एक और यहां पर आपको एग्जाम्पल दिया गया है केमिकल रिएक्शन का। अब केमिकल रिएक्शन से घबराना मत कि हे भगवान इतनी सारी केमिकल रिएक्शन करना पड़ेगा, क्या कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पे सिल्वर नाइट्रेट है, सोडियम क्लोराइड है, क्या बन जाएगा, सोडियम जो है जाकर के मुक्का मार करके आ जाएगा किसको, सिल्वर को। ये जो सोडियम है ना ये जाकर के मुक्का मार देगा सिल्वर को, बोलेगा भग जाए यहां से, भग तो जाएगा ये, और जो सोडियम है ये इसकी जगह पे आकर के बैठ जाएगा, इसलिए क्या बन जाएगा, सोडियम नाइट्रेट बन जाएगा। लेकिन सिल्वर भी जो है ना कम छाड़ा नहीं है, वो क्या करेगा, सोडियम की जो जगह खाली हुई है वहां पे जाकर के बैठ जाएगा और क्या बना लेगा, सिल्वर क्लोराइड बना लेगा। और इसी सिल्वर क्लोराइड का क्या होता है, व्हाइट पी पी टी होता है। इसका क्या होता है, व्हाइट पी पी टी। तो ये भी एक बना क्या, क्विज का सवाल। पूछूंगी कि येलो पी पी टी किसका होता है, व्हाइट पी पी टी किसका होता है, तो बताना। चलो इसकी एक वो भी होगी। ये देखो वाइट पीपीटी हमारे पास आ, वो था, क्या बोलते हैं उसको, सिल्वर नाइट्रेट था हमारे पास, और उसमें हम देखो क्या डाल रहे हैं, N A C L। तो देखो किस तरीके से ये वाइट पीपीटी आपको बनता हुआ नजर आएगा। एक बीकर में है सिल्वर नाइट्रेट, समझ लो इसमें क्या होगा, सिल्वर नाइट्रेट होगा, और इस बीकर में क्या है, N A C L है। तो मान लो कि इस बीकर में सिल्वर नाइट्रेट है और इस बीकर में N A C L है। जब दोनों ही को मिक्स किया, जब दोनों ही सोल्यूशंस को मिक्स किया तो देखो कुछ इस तरीके से व्हाइट पीपीटी आपको बनता हुआ नजर आएगा। दिखा, यहाँ देख लो, यहाँ देख लो, ये सब हटा देती हूँ। ये देखो, ये देखो व्हाइट पीपीटी किसका, सिल्वर क्लोराइड का। कब बनता है, जब सिल्वर नाइट्रेट और N A C L को मिक्स करते हैं। दो सोल्यूशन को जब हम मिक्स करते हैं ना तो कुछ इस तरीके से सिल्वर क्लोराइड का बढ़िया सा प्यारा सा व्हाइट पीपीटी बन जाता है। अब एक और एग्जाम्पल है, इसको अगर याद रख सकते हो तो रख लो, लेकिन मैं बता तो देती हूँ। देखो बेरियम क्लोराइड सोल्यूशन को जब हम मिक्स करते हैं सोडियम सल्फेट के साथ तो व्हाइट पीपीटी बन जाता है बेरियम सल्फेट का। तो येलो पीपीटी है किसका, लेड आयोडाइड का, है ना। येलो पीपीटी किसका है, येलो पीपीटी है, येलो पीपीटी है लेड आयोडाइड का। पता है इसको सबसे अच्छा याद करने का तरीका क्या होता है, जैसे कि आप नोट्स बना रहे हो तो नोट्स में आपने लिखा yellow P P T of lead iodide, yellow P P T of lead iodide, फिर क्या करोगे, फिर जो है ना उसको येलो कलर से ही, ये तो पूरा ही मिट गया, येलो कलर से ही क्या करो, येलो कलर से ही ऐसे हाईलाइट कर लो। लिखा yellow P P T of lead iodide लिख करके उसको येलो कलर से ही क्या करो, हाईलाइट कर लो। इससे क्या होता है, इससे आपको याद रहेगा कि अच्छा हमने उसको कैसे हाईलाइट किया था येलो कलर से। तो डेफिनेटली येलो पीपीटी किसका होगा, लेड आयोडाइड का होगा। सिमिलरली सिल्वर क्लोराइड है ना, सिल्वर क्लोराइड कहाँ गया, हाँ सिल्वर क्लोराइड, सिल्वर क्लोराइड और यहाँ पे क्या था, बेरियम सल्फेट, है ना, barium sulphate, silver chloride and barium sulphate, इनको भी आप क्या कर सकते हो, इनको भी जो ना पहले आप किसी डार्क कलर से, मतलब डार्क कलर का एक वो बनाओ, जैसे कि कुछ इस तरीके से कुछ ऐसा बना लो ऐसा, और फिर यहाँ पे लिख दो व्हाइट कलर से, मतलब डार्क कलर का बेस बनाओ और उस पर व्हाइट कलर से लिख दो। क्या लिखो यहाँ पे, अरे Silver chloride and barium sulphate, कुछ इस तरीके से। तो याद रहेगा कि अच्छा व्हाइट कलर से हमने क्या लिखा था, सिल्वर क्लोराइड, बेरियम सल्फेट, तो उन्हीं का क्या होगा, व्हाइट पी पी टी होगा। ठीक, चलो पूछूंगी बेटा ये सारे सवाल क्विज में, देखते हो कौन बताता है कौन नहीं। एवोल्यूशन ऑफ गैस, जहां गैस जैसे कि पी पी टी है ना, पी पी टी जैसी बना समझ जाओ कि केमिकल रिएक्शन हुई है, वैसे ही गैस जहां इवॉल्व हुई है समझ जाओ रिएक्शन हुई है। Some chemical reactions are accompanied by the evolution of gas, जैसे कि एक बढ़िया सा एग्जाम्पल तो मैं आपको दे ही चुकी हूँ, क्या दिया था, zinc plus H two S O four, क्या हुआ था, जिंक सल्फेट बन गया था और निकल गई थी क्या, हाइड्रोजन गैस, और इसी गैस के क्या हुए थे, बबल्स बनते हुए नजर आए थे। जहां बबल्स बने समझ लो गैस इवॉल्व हुई है, और जहां गैस इवॉल्व हुई समझ लो वहां पे क्या हुआ है, केमिकल रिएक्शन हुई है। एक और एग्जांपल है, कैल्शियम कार्बोनेट is heated, या कैल्शियम कार्बोनेट में हमने डाला है क्या, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड, तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस इवॉल्व होती है। ये देखो ये क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट है। देखो ये जैसे इसमें हम डालेंगे एच सी एल, ये देखो क्या मस्त बबल्स बन रहे हैं। ये बबल्स क्यों बने हैं, गैस बनी है, कौन सी गैस, तो कार्बन डाइऑक्साइड है ना। तो कैल्शियम कार्बोनेट में जैसे ही हमने क्या करा, एच सी एल डाला, तो यहाँ पे कैल्शियम क्लोराइड बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनेगी और पानी बनेगा। तो ये हो जाएगी क्या पूरी की पूरी केमिकल रिएक्शन कि कैल्शियम कार्बोनेट है, एच सी एल डाला, अरे एच सी एल डाला, अरे हाँ एच सी एल डाला, तो कार्बन डाइऑक्साइड देखो कुछ इस तरीके से, देखो जहां बबल्स बने समझ जाओ गैस हुई है, जहां बबल्स बने समझ जाओ कि वहां पर गैस हुई है, गैस प्रोड्यूस हुई है। बबल्स बने, ये देखो इसका मतलब गैस प्रोड्यूस हुई है, कौन सी, कार्बन डाइऑक्साइड। क्यों, कैल्शियम कार्बोनेट में हमने एच सी एल डाला था तो कार्बन डाइऑक्साइड निकल गई, बचा क्या, कैल्शियम क्लोराइड और पानी, खत्म। लिख सकते हो आप इसको, मैं हट जाती हूँ, चलो मैं हट जाती हूँ, आप इसका जो स्क्रीनशॉट है वो ले सकते हो। वीडियो को पॉज करते करते स्क्रीनशॉट लेते जाया करो, ठीक है, इंतजार मत किया करो कि मैडम रुकेंगी, मैडम साइड हटेंगी, ऐसा नहीं है, मैं हट भी सकती हूँ लेकिन मुझे याद नहीं रहता है, ठीक है। चलो, चेंज इन कलर, जहां कलर में चेंज हुआ, जैसे कि हमने अभी अभी वो एग्जाम्पल देखा था, कौन सा, lead nitrate and potassium iodide वाला, क्या हुआ था, कलर ही तो चेंज हुआ था, दोनों ही कलरलेस लिक्विड्स थे, लेकिन जैसे ही मिलाया कलर चेंज हुआ कि नहीं हुआ, इसका मतलब क्या, मतलब रिएक्शन हुई है। तो change in colour, change change in वो फॉर्मेशन ऑफ पी पी टी, फॉर्मेशन ऑफ बबल्स या प्रोडक्शन ऑफ गैस। बबल्स बने इसका मतलब गैस बनी है, तो या तो गैस बन रही है, पी पी टी बन रहा है, कलर चेंज हो रहा है, समझो क्या हुआ है, केमिकल रिएक्शन हुई है। Some chemical reactions are accompanied by the change in the colour, जैसे कि रस्टिंग। नॉर्मली जो लोहा होता है वो ग्रेइश ब्लैक कलर का होता है, जो नॉर्मली जो लोहा होता है ना, लोहा वो ग्रेइश ब्लैक कलर का होता है, आयरन। लेकिन जब उस पर रस्टिंग हो जाती है तो रस्ट का कलर कैसा होता है, रेडिश ब्राउन, है ना। तो वहां पे देखो चेंज इन कलर, मैंने आपको बताया था कि ये क्या है, आयरन है, ये क्या है, एटमॉस्फेयर में मॉइस्चर है, ऑक्सीजन है, क्या बन जाएगा, फेरिक, अरे फेरिक ऑक्साइड बन जाएगा, फेरिक ऑक्साइड बन जाएगा। इसी को हम बोलते हैं क्या, रस्ट। ये कैसा होता है, रेडिश ब्राउन कलर का होता है, अरे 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 रेडिश ब्राउन कलर का होता है, समझे। Lead nitrate and potassium iodide solutions are colorless, but on mixing the two, the precipitate of lead iodide formed is yellow in color. तो बेरियम सल्फेट, इतना बोलूंगी कि याद करके जाओगे, है ना। बेरियम सल्फेट पूरा लिखो, बेरियम सल्फेट, सिल्वर, चलो ठीक है, सिल्वर क्लोराइड, इनका क्या होता है पी पी टी, व्हाइट कलर का होता है। लेड आयोडाइड, इसका क्या होता है पी पी टी, पीला, येलो येलो डर्टी फेलो, ठीक है। तो बेरियम सल्फेट, सिल्वर क्लोराइड, देख लो लेड कहाँ गया, barium sulphate and silver chloride white P P T, lead iodide will be yellow yellow dirty fellow, ठीक है ना। Change in colour, rusting best example, मतलब एक तो आपका ये वाला हो गया पोटेशियम आयोडाइड वाला, इसके अलावा रस्टिंग भी क्या है, एक बढ़िया सी चेंज इन कलर का एग्जाम्पल है, ठीक है। चलो, change in state, some chemical reactions are accompanied by the change in the state, कि स्टेट ही बदल गया, बताइए भाई। सॉलिड वैक्स कैंडल की जो होती है, कल सिखा चुकी हूँ पूरा, तो आज मैं उतना रिपीट नहीं करूंगी। अ, अ, जब वो बर्न जब वो बर्न होती है तो वाटर वेपर बनता है। देखो जो कैंडल जो है जब वो जलती है तो उसकी वैक्स जो है क्या होती है, मेल्ट होती है। फिर जो पिघली हुई वैक्स है, है ना, जब कैंडल जलती है, जब हम उसकी बत्ती जलाते हैं तो फ्लेम की हीट से अगल बगल की जो वैक्स है वो पिघलती है। जो पिघली हुई वैक्स है वो बत्ती पे चढ़ती है। बत्ती पर विक पर चढ़ने के बाद क्या होता है, वो पिघली हुई वैक्स और गर्म हो जाती है और वो पिघली हुई वैक्स जो है वो जलने लग जाती है। जलने से क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होती है।
वाटर वेपर्स प्रोड्यूस होते हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर वेपर्स, ये क्या है? ये तो गैशियस स्टेट है ना भाई। वैक्स तो अपनी सॉलिड थी, जो मोम थी वो तो सॉलिड स्टेट में थी, लेकिन वैक्स के जलने से, वैक्स की मेल्टिंग नहीं, वैक्स के बर्न होने से क्या हुआ है? गैशियस सब्सटेंसेस बने हैं, गैशियस प्रोडक्ट्स बने हैं। तो यहाँ पर चेंज इन स्टेट हुआ कि नहीं हुआ, कि सॉलिड से गैशियस स्टेट में आ गए कि नहीं आ गए, है ना। Solid wax in the form of candle burns to form water vapour and carbon dioxide which are the gaseous. कोई भी आप ले लो, फ्यूल, पेट्रोल ले लो, पेट्रोलियम, तेल, केरोसिन, जिसको जब आप जलाते हो ना, मतलब लिक्विड फॉर्म में, तो क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है और वाटर वेपर्स प्रोड्यूस होते हैं, वो भी क्या है? गैसेस ही हैं। ये मैं आपको प्रीवियस सेशन में बता चुकी हूँ पूरा का पूरा। आई बात समझ में? तो कैंडल जला लो, पेट्रोलियम प्रोडक्ट जला लो, तेल जला लो, क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वेपर्स प्रोड्यूस होते हैं। तो जब कैंडल जलती है तो सॉलिड स्टेट से गैशियस स्टेट में कन्वर्जन होता है, जब तेल वगैरह जलता है तो लिक्विड स्टेट से गैशियस स्टेट में चेंज होता है। ठीक, चलो, change in temperature, some chemical reactions are, जो हमने देखा था कि जिंक और एच सी एल को जब हमने डाला, या जिंक जब H two S O four के साथ रिएक्ट करता है तो फ्लास्क गर्म हो जाता है। So some chemical reactions are accompanied by the change in temperature, that is, अच्छा चेंज कैसा हो सकता है? टेम्परेचर बढ़ भी सकता है, कम भी हो सकता है, है ना। रोज नौ बजे सो करके उठते हैं, हमने मम्मी को बोला कि मम्मी फॉर अ चेंज कल से हम अलग टाइम पे उठेंगे, डिफरेंट टाइम पे उठेंगे, चेंज्ड टाइम पे उठेंगे। मम्मा ने बोला कि अरे वाह, मेरा बच्चा समझदार हो गया है। पता चला अगले दिन नौ से नौ से बारह बजे सो करके उठे हैं। तो ये भी तो एक चेंज हुआ कि पहले नौ बजे सो करके उठते थे, अब बारह बजे सो करके उठ रहे हैं। या ये भी हो सकता है कि छह बजे सो करके उठ जाओ, तो चेंज ऊपर नीचे दोनों तरफ दोनों तरफ जा सकता है। तो वैसे ही जो जो टेम्परेचर है, टेम्परेचर में चेंज इंक्रीज भी हो सकता है, डिक्रीज भी हो सकता है। So reactions which are accompanied by the rise in temperature are, अच्छा वो रिएक्शंस जिसमें कि टेम्परेचर इंक्रीज होता है उनमें बेसिकली हीट इवॉल्व होती है और उन्हें हम बोलते हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शंस। वो रिएक्शंस जिसमें कि जैसे कि अभी अभी हमने जिंक और H two S O four की देखी थी कि जिंक सल्फेट बना था और H two gas evolve हुई थी, तो इसमें क्या हुआ था, जो गैस इवॉल्व हुई है वो अलग बात है, लेकिन इसके साथ ही साथ टेम्परेचर में भी चेंज हुआ था। कैसे? तो फ्लास्क गर्म हो गया था। कैसे? तो वो एक ऐसी रिएक्शन है जिसमें कि हीट इवॉल्व होती है। क्या होती है? हीट इवॉल्व होती है, जिसके कारण टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है और ऐसी रिएक्शंस को हम क्या बोलते हैं? Exothermic reactions. For example, zinc pieces react with sulphuric acid in a beaker or a flask, it is found to be warm. This can be seen by touching the beaker or a flask. When the water is added, second example है क्विक लाइम।
क्विक लाइम कैल्शियम ऑक्साइड में जब हम पानी डालते हैं तो क्या बन जाता है? स्लेक्ड लाइम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। लेकिन इस दौरान क्या होता है, बीकर बहुत गर्म हो जाता है ना, तो कैल्शियम ऑक्साइड में जब पानी डालोगे तो क्या बन जाएगा? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड स्लेक्ड लाइम बन जाएगा। और इस प्रोसेस में क्या होता है, बहुत हीट इवॉल्व होती है, जिसके कारण जो बाल्टी है, जो कंटेनर है, वो गर्म हो जाता है। ठीक है, तो अगर टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है इसका मतलब क्या कि हीट इवॉल्व हो रही है, और ऐसी रिएक्शंस को हम क्या बोलते हैं? Exothermic reactions. अब ऐसी भी रिएक्शंस होती हैं जिनमें टेम्परेचर कम हो जाता है, उनमें बेसिकली हीट अब्जॉर्ब होती है और उन्हें हम क्या बोलते हैं? Endothermic reactions. So reactions which are accompanied by the fall in temperature are those in which heat is absorbed. Such reactions are called endothermic reactions. For example, when when barium hydroxide is added into ammonium chloride taken in a test tube and mixed with a glass rod, then on touching the bottom of the test tube it is found to be cooler. यानी कि अब क्या हो गई है, टेस्ट ट्यूब ठंडी हो गई है। कब? जब हमने बेरियम हाइड्रोक्साइड को मिक्स किया अमोनियम क्लोराइड के साथ। तो जैसे ही आपने ये देखा कि अरे यार, हमने टेस्ट ट्यूब में बेरियम हाइड्रोक्साइड को, जैसे ही हमने टेस्ट ट्यूब में बेरियम हाइड्रोक्साइड को अमोनियम क्लोराइड के साथ ऐड किया, जैसे ही हमने टेस्ट ट्यूब में बेरियम हाइड्रोक्साइड डाला और अमोनियम क्लोराइड डाला, तो जो टेस्ट ट्यूब है वो तो ठंडी हो गई। ठंडी मतलब क्या कि टेम्परेचर में चेंज हुआ है। टेम्परेचर में चेंज होने का मतलब क्या है, ठंडा होने का मतलब क्या है कि हीट को अब्जॉर्ब किया गया है, इसीलिए टेम्परेचर कम हो गया है। टेम्परेचर के कम होने का मतलब क्या है कि टेम्परेचर चेंज, और चेंज होने का मतलब क्या है, रिएक्शन ही है, है ना। कौन सी होगी? एंडोथर्मिक रिएक्शन होगी, सीधी सी बात, नो बकवास। तो टेम्परेचर चेंज इंक्रीज और डिक्रीज दोनों ही तरह से होता है। अगर टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है मतलब कि हीट इवॉल्व हुई है उन रिएक्शंस में, और उन्हें हम बोलते हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शंस। एग्जाम्पल जिंक और H two S O four वाला। सेकंड एग्जाम्पल क्या है कि कैल्शियम ऑक्साइड में पानी डालोगे तो क्या बन जाएगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जिसे हम बोलते हैं स्लेक्ड लाइम बोलते हैं, ठीक है। और इसमें जो है हीट इवॉल्व होती है। जिस कंटेनर में आप कैल्शियम ऑक्साइड में पानी डालते हो, स्लेक्ड लाइम बनाते हो ना, वो कंटेनर गर्म हो जाता है। वहीं अगर आप बेरियम हाइड्रोक्साइड में अमोनियम क्लोराइड डालोगे तो क्या होगा, जो टेम्परेचर है वो कम हो जाएगा टेस्ट ट्यूब का। अगेन टेम्परेचर क्या हुआ, चेंज हुआ है, ठीक। तो कैरेक्टरिस्टिक्स कौन कौन सी हुई केमिकल रिएक्शंस की? Formation of precipitate, formation of या evolution of gas, change in colour, change in state, change in temperature. तो कलर में चेंज हो रहा है, स्टेट चेंज हो रहा है, टेम्परेचर चेंज हो रहा है, गैस इवॉल्व हो रही है या प्रेसिपिटेट बन रहा है। ये सभी चीजें हमें मिलकर के बना बताती हैं कि भाई केमिकल रिएक्शंस हुई हैं।
रिएक्शंस जिनमें कि नंबर ऑफ चेंजेस साइमल्टेनियसली होते हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि एक रिएक्शन है तो या तो उसमें केवल कलर ही चेंज हो सकता है या सिर्फ टेम्परेचर ही चेंज हो सकता है। जैसे कि हमने जिंक और H two S O four वाली रिएक्शन देखी थी, इसमें क्या हुआ था, जिंक सल्फेट बना था, गैस इवॉल्व हुई थी, प्लस हीट भी तो निकली थी, तो टेम्परेचर भी चेंज हुआ और गैस भी बनी, गैस भी इवॉल्व हुई, तो दोनों चेंजेस क्या हुए हैं, एक साथ हो गए हैं एक ही रिएक्शन में। तो ऐसी भी रिएक्शंस होती हैं जहां पर चेंजेस साइमल्टेनियसली हो जाते हैं। देखो यहाँ पर it is important to know that it is that in a number of reactions more than one change may be observed. आप ये नहीं बोल सकते कि भाई एक रिएक्शन हुई तो उसमें केवल एक ही चेंज होगा ना, एक से ज्यादा भी हो सकते हैं। That is, they may possess more than one characteristic. For example, when zinc reacts with dilute sulfuric acid, जब zinc react करता है डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ तो गैस भी बनती है और टेम्परेचर में राइज भी होता है, मतलब कि टेम्परेचर चेंज भी होता है। सेकंड, जब lead nitrate and potassium iodide को हम मिक्स करते हैं, उनके सोल्यूशन को जब हम मिक्स करते हैं तो पी पी टी भी बनता है और येलो कलर भी अपीयर होता है, चेंज इन कलर भी होता है। तो अब precipitate of lead iodide is formed also, the change in color takes place because the solutions taken are colorless while the precipitate formed is yellow. The number of reactions are also there जहां पर changes simultaneously होते हैं, एक से ज्यादा changes भी हो सकते हैं। यहाँ पर गैस इवॉल्व हो रही है, टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पर पी पी टी बन रहा है और कलर भी चेंज हो रहा है। समझे? The chemical substances. अच्छा, अब बेसिकली ये आपको समझ में आया होगा। अब हम बात करते हैं रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स की। मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि रिएक्टेंट्स क्या होते हैं, प्रोडक्ट्स क्या होते हैं, लेकिन अब बेसिकली इनको हम अच्छी सी डेफिनेशन इनकी हम पढ़ ही लेते हैं, ठीक है। सुनो, देखो केमिकल सब्सटेंसेस मैंने आपको क्या समझाया था, वो सब्सटेंसेस जो कि रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं उन्हें हम बोलते हैं रिएक्टेंट्स, और केमिकल रिएक्शन के जो रिजल्ट सामने दिखते हैं उन्हें हम बोलते हैं products. The chemical substances that the chemical substances taken originally which may react together are called reactants. मतलब वो केमिकल सब्सटेंसेस जिनको आपने ओरिजिनली लिया है, जो कि आपस में क्या करेंगे, रिएक्ट करेंगे, उन्हीं को हम बोलते हैं रिएक्टेंट्स। वो केमिकल सब्सटेंस, मैंने आपको बेसिक समझाया था कि भाई वो सब्सटेंसेस जो कि रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं उन्हें हम बोलते हैं रिएक्टेंट्स। लेकिन रिएक्टेंट्स नाम क्यों पड़ा? क्योंकि वही केमिकल सब्सटेंसेस क्या करने वाले हैं, आपस में रिएक्ट करने वाले हैं। Chemical substances are going to react with each other, इसलिए नाम क्या पड़ गया, रिएक्टेंट्स। और उनके आपस में रिएक्ट करने के कारण ही, उनकी जो आपस में रिएक्शन होती है उसके कारण ही Products बनते हैं। And the new chemical substances formed are called products. तो वो केमिकल सब्सटेंसेस जो कि रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं और आपस में रिएक्ट करते हैं उन्हें हम बोलते हैं रिएक्टेंट्स, और वो केमिकल सब्सटेंसेस जो कि बनते हैं केमिकल रिएक्शन में उन्हें हम बोलते हैं products. A chemical reaction involves breaking of chemical bonds present in the reactant molecules, forming new chemical bonds to give the products. अब ये बात मैं आपको समझा सकती हूँ क्योंकि हमने इतनी सारी केमिकल रिएक्शंस पढ़ ली हैं। कैसे? देखो, लेड नाइट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, तो ये क्या थे? रिएक्टेंट्स थे। क्यों? क्योंकि ये आपस में रिएक्ट करने वाले थे। यहां पर देखो लेड और नाइट्रेट के बीच में बॉन्ड बना हुआ था, यहां पर पोटेशियम आयो और आयोडाइड के बीच में बॉन्ड बना हुआ था। जब केमिकल रिएक्शन होगी तो ये बॉन्ड टूटने वाले हैं, ये बॉन्ड टूटने वाले हैं और नए बॉन्ड बनने वाले हैं। नए बॉन्ड कैसे बनेंगे? अब बॉन्ड बनेगा लेड और आयोडीन के बीच में और पोटेशियम और नाइट्रेट के बीच में। तो यहाँ पर यही लिखा गया है कि जब केमिकल रिएक्शन होती है तो केमिकल बॉन्ड जो है रिएक्टेंट्स के बीच में, जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके बीच में जो केमिकल बॉन्ड्स हैं वो टूटते हैं और न्यू केमिकल बॉन्ड्स बनते हैं। कहाँ? To give the products. Chemical reaction में जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके बीच में जो केमिकल बॉन्ड्स होते हैं, केमिकल रिएक्शन में जो रिएक्टेंट्स होते हैं, रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स के बीच में जो केमिकल बॉन्ड्स होते हैं वो टूटते हैं और नए बॉन्ड बनते हैं जिससे कि प्रोडक्ट्स बन जाते हैं, जैसा कि मैंने आपको यहां पर कर कर दिखाया है। Thus, a chemical reaction simply involves the rearrangement of atoms. The atoms of an element themselves do not undergo any change to form atoms of a new element. कि ऐसा नहीं होता कि एक एलिमेंट के जो एटम्स हैं उनमें कुछ चेंजेस हो जाते हैं जिसके कारण कुछ नए एलिमेंट के एटम्स बन जाए ना, एलिमेंट तो वही रहते हैं, बस एलिमेंट्स के एटम्स का रीअरेंजमेंट हो जाता है। रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स के रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स में जो केमिकल बॉन्ड्स होते हैं वो टूटते हैं और नए बॉन्ड बनते हैं जिसके कारण प्रोडक्ट बन जाता है। आई बात समझ में? चलो आगे बढ़ते हैं। Here we discuss examples of some chemical reactions which can easily be carried out in the laboratory. तो बेसिकली यहाँ पर मैग्नीशियम रिबन की बर्निंग हो रही है एयर में, ये हम पढ़ चुके हैं। फटाफट से एक बार इसको हम रीड कर लेते हैं। Magnesium metal is generally available in the laboratory in the form of ribbon or a wire. It has a shining surface. However, due to the attack of moist air, it is coated with a white layer of magnesium oxide. The experiment is carried out as follows. Clean a piece of magnesium ribbon by rubbing with a sandpaper. To Remove the layer of magnesium oxide, hold it in a pair of tongs. Now burn it in the air with a spirit lamp or a burner, keeping a china dish. We observe that the magnesium burns with a dazzling light and a white powder is obtained in the china dish. This white powder is formed is found to be that of magnesium oxide. Thus magnesium has a Thus magnesium has combined with oxygen of the air to form a new chemical substance called magnesium oxide. ये मैं आपको पूरा समझा चुकी हूँ, है ना। तो देखो रिएक्शन क्या हुई, रिएक्शन कुछ ऐसे हुई कि ये मैग्नीशियम है, अरे ये मैग्नीशियम है, ये ऑक्सीजन है, इनके बीच में रिएक्शन हुई, क्या बन गया, मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो ये रिएक्टेंट्स हो गए, ये प्रोडक्ट्स हो गए। भाई रिएक्शन में पार्टिसिपेट किसने किया था, किनके बीच में रिएक्शन हुई थी, कौन आपस में रिएक्ट किए थे, ये मैग्नीशियम एंड ऑक्सीजन। तो ये क्या होंगे रिएक्टेंट्स, इनके रिएक्ट इनके रिएक्शन से बना क्या, मैग्नीशियम ऑक्साइड, तो वो क्या होगा, प्रोडक्ट होगा। So hence we say that a chemical reaction takes place in which magnesium and oxygen are reactants. Magnesium and oxygen क्या होते हैं, रिएक्टेंट्स होते हैं, और magnesium oxide is the product. तो magnesium and oxygen are reactants and magnesium oxide क्या है, प्रोडक्ट। ये तो हम पढ़ चुके हैं, दूर रखो आंखों से और क्या। Reaction between lead nitrate and potassium iodide, तो इनके बारे में भी मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ। If we prepare lead nitrate solution in one test tube and potassium iodide solution in another test tube and then mix the two solutions, we observe that a yellow solid P P T appears. This yellow solid is a chemical compound, namely lead iodide. Another substance formed is potassium nitrate, which we cannot see as it remains in the solution. आप बोलोगे कि मैम लेड आयोडाइड नजर आता है, पोटेशियम नाइट्रेट क्यों नहीं आता? क्योंकि बेटा वो सोल्यूशन में ही घुला रहता है। यहाँ देखो लेड नाइट्रेट पोटेशियम आयोडाइड क्या बन जाएगा, lead iodide and potassium nitrate. तो किनके बीच में रिएक्शंस हुई थी, किनके बीच में रिएक्शंस हुई थी? Lead nitrate and potassium iodide के बीच में। रिएक्शंस किसके बीच में हुई थी? Lead nitrate and potassium iodide के बीच में। ये आपस में रिएक्ट करे थे, इसलिए क्या हुए रिएक्टेंट्स, बना क्या ये lead iodide and potassium nitrate. तो ये क्या होंगे, प्रोडक्ट्स होंगे। तो अब आपको रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स का मतलब समझ में आ रहा है ना कि वो केमिकल सब्सटेंसेस जो कि रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं, जो कि आपस में रिएक्ट करते हैं, उन्हें हम बोलते हैं रिएक्टेंट्स, और जो बनने वाला है उसे, उन केमिकल सब्सटेंसेस को हम क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट्स। यहाँ देखो reaction with zinc dilute sulphuric acid. अब आप खुद ही बताओ, जिंक H two S O four क्या बन गया, Z N S O four zinc sulphate plus H two gas. इनके बीच में रिएक्शन हुई है, ये आपस में रिएक्ट करते हैं, तो ये क्या हो जाएंगे, रिएक्टेंट्स हो जाएंगे। बना क्या ये, तो ये क्या हो जाएंगे, प्रोडक्ट्स हो जाएंगे।
आई बात समझ में? तो if we take a few pieces of zinc granules in a conical flask या tube, add dilute H two S O four into it, we observe that the surface of the zinc pieces, a gas is evolved very briskly. Further, if we touch the flask या test tube, गरम हो जाएगी वो, है ना। On bringing a lighted candle, अच्छा तो बेसिकली तो आगे की बात बातें हैं, लेकिन हाँ इतना तो मैंने आपको समझा ही दिया कि होता क्या है। तो रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स के बारे में मुझे लगता है कि आपके कंसेप्ट क्लियर हो, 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 हुए होंगे कि रिएक्टेंट्स क्या होते हैं, प्रोडक्ट्स क्या होते हैं। यहाँ पे देखो जिंक सल्फ्यूरिक एसिड या जिंक हाइड्रोक्लोरिक एसिड क्या है, रिएक्टेंट्स हैं। Zinc sulphate H two gas, zinc chloride H two gas क्या है, प्रोडक्ट्स हैं। बस आज के सेशन के लिए इतना ही। अब हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में और अगले सेशन में मिल करके करेंगे केमिकल इक्वेशन पर वार। बेसिकली आज के इस सेशन में मैंने आपको पूरा समझा दिया कि केमिकल रिएक्शंस क्या होती हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं केमिकल रिएक्शंस के, कैसे हमें पता चलता है कि भाई वहाँ पर कोई केमिकल रिएक्शन हुई है, और रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स क्या होते हैं वो भी मैंने आपको बता दिया है। अब हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में जहाँ पे हम बात करेंगे केमिकल इक्वेशन की। तब तक आपने क्या करना है, विजिट करना है हमारी official website that is magnet brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.